हमारे सोलर सिस्टम में बच्चों जितने भी प्लैनेट्स हैं हम सब जानते हैं वो सन के अराउंड घूमते हैं। केपलर ने उनके motion के कुछ लॉज दिए हैं, उन लॉज के बारे में अभी हम लोग बात करेंगे। We people are talking about Kepler laws of planetary motion, Kepler के ग्रहों के गति के नियम। केपलर क्या बोलता है बच्चों कि जितने भी प्लैनेट्स हैं, जितने भी प्लैनेट्स हैं बच्चों, वो सब के सब सन के अराउंड, वो सन के सब बच्चों सन के अराउंड एलिप्टिकल पाथ में चक्कर लगाते हैं। ये देखिए, ये एक एलिप्स है, आप जानते हैं जितने भी प्लैनेट्स हैं बच्चों वो सब के सब सन के अराउंड एलिप्टिकल पाथ में चक्कर लगाते हैं। जैसे सपोज कीजिए ये कोई प्लैनेट पी वन है, ये कोई प्लैनेट पी टू है, ये इसके अराउंड घूम रहे हैं। सपोज कीजिए ये कोई प्लैनेट पी थ्री है, इस तरह से वो घूम रहा है बच्चों। और सपोज कीजिए कि ये कोई प्लैनेट है पी फोर, वो कुछ इस तरह से घूम रहा है। तो जितने भी प्लैनेट्स हैं all of them are revolving around sun in elliptical path. वो सभी के सभी बच्चों दीर्घवृत्ताकार कक्षा में, हिंदी में उसे दीर्घवृत्त कहा जाता है। तो जितने भी प्लैनेट्स हैं बच्चों they all are moving around sun in elliptical path. जैसा कि मैंने बताया आपको बच्चों, किसी प्लैनेट का एलिप्स ऐसे बन गया तो किसी का एलिप्स ऐसे बन गया, किसी का एलिप्स ऐसे बन गया, हो सकता है बच्चों किसी का एलिप्स जो है वो कुछ ऐसा बन जाए। तो जितने भी प्लैनेट्स हैं बच्चों वो सबके सब सन के अराउंड एलिप्टिकल पाथ में चक्कर लगाते हैं। और जो सन होता है बच्चों उनके एलिप्टिकल पाथ या उनका जो एलिप्स जो होता है बच्चों उस एलिप्स के एक फोकस पर लाई करता है। Sun lies at one of the foci of the ellipse. अब ये फोकाई क्या बला है मैं आपको बताता हूं। देखिए यहां पर आप ये एलिप्स है, ये एलिप्स है बच्चों, और ये एलिप्स का सेंटर है, this is the centre of ellipse. ये एलिप्स का सेंटर है बच्चों, और ये एलिप्स का सेंटर होगा। और एलिप्स के सेंटर पे क्या होता है बच्चों, ये जो लाइन होती है इसे हम उसकी मेजर एक्सिस कहा करते हैं। जो सबसे बड़ी लाइन होती है उसे हम बोला करते हैं मेजर एक्सिस। अगर आप लोगों ने मैथमेटिक्स में कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में पढ़ रखा हो तो वेल एंड गुड, अगर नहीं पढ़ा हो तो मैथमेटिक्स में सच हम लोग इससे डील करा करते हैं। This is major axis. तो जितने भी प्लैनेट्स हैं बच्चों वो सबके सब सन के अराउंड एलिप्टिकल पाथ में चक्कर लगा रहे हैं। ये एलिप्स बन गया। एलिप्स में जो सबसे बड़ी कॉर्ड होगी बच्चों, लार्जेस्ट कॉर्ड जो होती है उसे हम बोला करते हैं मेजर एक्सिस। और सबसे स्मॉलेस्ट जो कॉर्ड होती है, सबसे छोटी जो कॉर्ड होती है बच्चों, उसे हम कहा करते हैं माइनर एक्सिस। ये लीजिए। और, और जो सन होता है बच्चों वो हमने क्या बोला कि जितने भी प्लैनेट्स हैं वो सबके सब सन के अराउंड घूम रहे हैं। और ऐसा नहीं कि वो ऑब्वियसली घूम रहे हैं तो वो जो सन है ऐसा नहीं कि वो उस एलिप्स के सेंटर पर है। सन जो होता है बच्चों वो उस एलिप्स के सेंटर पर नहीं होता, वो उसकी किसी एक फोकाई पर होता है। एक्चुअली इसमें दो फोकस होते हैं बच्चों, एक फोकस होता है ये और एक फोकस होता है ये। फोकस को हम लोग बच्चों ए जो फोकस होता है उनको हम एस वन और एस टू से रिप्रेजेंट करते हैं। कुछ लोग फोकस को एफ वन।
और F2 से भी रिप्रेजेंट करते हैं। तो कुछ ऑथर्स आप देखेंगे S1 S2 से रिप्रेजेंट कर रहे हैं और कुछ जो है बच्चों उसको F1 F2 से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो जो फोकस होते हैं बच्चों वो क्या होते हैं, वो सेंटर से थोड़ा सा आजू बाजू होते हैं और जितनी डिस्टेंस यहाँ पर होती है उतनी ही डिस्टेंस यहाँ पर भी होती है। दोनों बाजू जो डिस्टेंसेस होती है बच्चों वो डिट्टो एब्सोल्युटली सेम होती है। अगेन I explain भैया, देखिए जितने भी प्लैनेट्स है बच्चों सबके सब सन के अराउंड एलिप्टिकल पाथ में चक्कर लगा रहे हैं। सन उस एलिप्स के एक फोकस पर है। कितने फोकस होते हैं बच्चों? दो, या तो ये या फिर ये। तो किसी प्लैनेट के लिए बच्चों कोई प्लैनेट चक्कर लगा रहा होगा तो उसके लिए सन यहाँ पर आएगा और किसी दूसरे प्लैनेट के लिए बच्चों सन यहाँ पर आएगा। जैसे ये देखिए अभी सन यहाँ पर है, तो इस प्लैनेट के लिए सपोज कीजिए ये कोई प्लैनेट P1 है तो इसके लिए वो लेफ्ट वाले फोकस पर आया और दूसरा कोई प्लैनेट और घूम रहा है बच्चों तो उसके लिए वो राइट वाले फोकस पर आया। भाई ये भी एक एलिप्टिकल पाथ है और ये भी एक एलिप्टिकल पाथ है। तो सब ये देखिए, तो दो फोकस होते हैं एलिप्स में, एक फोकस होता है बच्चों सेंटर के राइट हैंड साइड पर और एक फोकस होता है बच्चों सेंटर के लेफ्ट हैंड साइड पर। तो वो कह रहा है कि all the planets are revolving around sun in elliptical path and sun lies at one of the foci of that elliptical trajectory. वो जो भी कोई एलिप्टिकल ट्रैजेक्टरी होगी बच्चों सन उसके एक फोकस पर होगा, सन उसके एक फोकस पर होगा। अभी जैसे मैंने बताया आपको दो फोकस होंगे, या तो ये वाला फोकस होगा या ये फोकस होगा। तो सन इन दोनों में से किसी एक फोकस पर लाई करेगा, या तो यहाँ पर या फिर यहाँ पर। एग्जैक्टली अलग अलग केस में वो अलग अलग हो सकता है, किसी केस में वो लेफ्ट वाली पे, किसी केस में राइट हैंड वाली पे। और ऐसा नहीं देखिए कोई एलिप्स ऐसा भी हो सकता है, कोई एलिप्स ऐसा भी हो सकता है। तो ये कुछ प्रैक्टिकली बात होती है बच्चों। तो ये तो सबसे पहली बात हो गई। अब मैं एक थोड़ा सा आपको ना फोकस का फंडा और क्लियर करता हूं बच्चों। फोकस का छोटा सा फंडा है जो हम लोग क्लियर करें, मैथमेटिक्स में हम लोग बेसिकली इसमें पढ़ा करते हैं। किसी भी एलिप्स को ड्रॉ करने का सबसे अच्छा तरीका मैं बताता हूं आपको। मैंने जैसे एलिप्स ये रफली बनाए, एलिप्स को ड्रॉ करने का सबसे बढ़िया तरीका होता है बच्चों, सपोज कीजिए ये आपकी एक पेपर शीट है, ये एक पेपर शीट है। आप एक काम कीजिए, इस पेपर शीट पर दो पिन ठोक दीजिए। इस पेपर शीट पे आप एक कार्डबोर्ड सिस्टम लीजिए और उस पर एक व्हाइट पेपर ले लीजिए और उस पर आप क्या कर दीजिए, दो ऑल पिन बच्चों ठोक दीजिए, उसके अंदर एम्बेड कर दीजिए। एम्बेड कर दिया आपने। अब ये जैसे एक पिन आपके पास में ये थी और एक पिन आपके पास में ये थी, हो गई। अब आप क्या कीजिए बच्चों, ये एक पिन थी सपोज करो जिसको नाम दिया S1 और दूसरे को नाम दिया S2, नाम दे दिया। अब मैं क्या करता हूं बच्चों, इनके बीच में एक धागा बांधता हूं, इनके बीच में मैं एक धागा बांधता हूं, ऐसा धागा बांधता हूं जैसे ये दोनों पिन आपने ली तो इस पिन और इस पिन के बीच में एक मैं धागा बांध दूंगा और धागा कुछ ऐसा लूंगा कि जो धागे की लेंथ हो वो थोड़ी ज्यादा हो, थोड़ा खुला खुला धागा हो, ऐसा नहीं कि बिल्कुल एक स्ट्रेट लाइन बन गई, थोड़ा खुला खुला धागा हो, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। थोड़ा जितना मर्जी खुला कर दीजिए आप उसको, ज़्यादा कर दीजिए कम कर दीजिए, वो एक आपके ऊपर है। आपने ऐसा कर लिया। अब आप एक काम कीजिए कि आपने धागा बांध दिया। अब धागा बांधने के बाद बच्चों ये जो है इस धागे को आप पिन से खींचिए, इस धागे को आप पिन से खींचिए। जब आप इस धागे को पिन से खींचेंगे तो क्या स्थिति बनकर आएगी जरा सोचिए, इमेजिन कीजिए बच्चों, ये S1 था, ये S2 था, यहाँ पर आपने दो पिन्स एम्बेड कर रखी हैं।
और पिन से खींचा। जब पिन से खींचेंगे बच्चों तो कुछ ऐसी सिचुएशन सामने आ जाएगी, ऐसी सिचुएशन सामने आएगी। भैया मेरा पेन यहाँ पर आ गया इस समय, मैंने इसको खींच लिया। अब मैं क्या करूंगा बच्चों, ये, ये पिन तो बंधी हुई है इनसे, ये धागा बंधा हुआ है इससे। अब मैंने पिन ये ली, अब मैं क्या करता हूँ बच्चों, इस पिन को ऐसे ऐसे पेन को ऐसे घुमाऊंगा, पेन को मैं धागे के सहारे सहारे घुमाऊंगा। जब मैं धागे के सहारे सहारे घुमाऊंगा बच्चों तो वो बन जाएगा एक एलिप्स, वो बन जाएगा एक एलिप्स। एलिप्स को ड्रॉ करने की एक बड़ी सटीक मेथड है बच्चों, मैं एक बार फिर से एक्सप्लेन किए देता हूं। देखिए हमने एलिप्स को बनाने के लिए बच्चों जो है तरीका, जिससे आपको फोकस का फंडा भी एग्जैक्टली क्लियर हो जाएगा कि फोकस क्या होते हैं। देखिए आपने क्या करा, एक कार्डबोर्ड पर दो पिन एम्बेड कर दी, एस वन एस टू, उनके बीच में आपने एक धागा बांध दिया, जैसा मर्जी बांध दिया। अब उस धागे को आप बच्चों पेन से खींचिए। जब आप उस धागे को पेन से खींचेंगे तो कुछ ऐसी सिचुएशन आपके सामने आ जाएगी, ऐसी सिचुएशन आपके सामने आ जाएगी बच्चों। ये रहा एस वन और ये एस टू। अब ये जो धागा है बच्चों, इस धागे को मैं खींचता हूं। जब मैं इस धागे के सहारे सहारे इसको मैं खींचूंगा, अभी ऐसी सिचुएशन है, थोड़ी देर बाद धागा खींचकर ऐसा हो गया, थोड़ी देर बाद धागा खींचकर ऐसा हो गया, थोड़ी देर बाद धागा खींचकर ऐसा हो गया, कुछ ऐसी सिचुएशन बनेगी। तो इस तरीके से जब मैं बच्चों ड्रॉ करूंगा तो मेरे सामने एक ऐसी ज्योमेट्री बनकर आएगी, और ये जो ज्योमेट्री मेरे पास में बनकर आएगी बच्चों, ये होगा एलिप्स। और जिन्हें हम फोकाई कहते हैं, मैंने आपको बताया फोकाई क्या होते हैं, सेंटर के आजू बाजू, उसके आइदर साइड होते हैं। तो ये जो एस वन और एस टू जहां पर आपने पिन ठोकी थी, जहां पर आपने पिन ठोकी थी, जो दोनों फिक्स पॉइंट थे, वो उस एलिप्स के बच्चों फोकस होंगे, वो उस एलिप्स के फोकस होंगे, उसकी नाभियां होंगे। तो ये प्रैक्टिकली बच्चों एलिप्स को ड्रॉ करने का और उसको फोकाई का फंडा अभी आपको क्लियर हो गया। एक्चुअली एलिप्स जो होता है बच्चों, एलिप्स को डिफाइन करने का तरीका होता है कि कोई पॉइंट अगर ऐसे मूव करे, कोई पॉइंट अगर ऐसे मूव करे कि उसकी दो गिवन पॉइंट, दो गिवन पॉइंट से डिस्टेंस का सम हमेशा सेम रहे, तो उस पॉइंट के लोकस को हम बोलते हैं एलिप्स। इंजीनियरिंग स्टूडेंट मेरी बात समझ गए होंगे मेरे ख्याल से, और जिन्होंने मुझसे एलिप्स पढ़ रखा है, जिन्होंने एलिप्स का लेक्चर मेरा अटेंड कर रखा है, वो समझ गए होंगे कि मैंने क्या कहा है। But of course medical student शायद इतने कंफर्टेबल नहीं हो पाए उस डेफिनेशन से। Ellipse is basically defined as the focus, is the locus of a point which moves so that sum of its distance from two given points is always constant. देखिए ये दो पॉइंट्स हैं, अब आप कुछ भी कर लीजिए बच्चों, धागा तो आपका वही का वही है, आप धागे को खींच खींच के यहाँ ले आइए, धागा वही का वही है, आप खींच के यहाँ ले आइए, धागा वही का वही है, आप खींच के यहाँ ले आइए, धागा वही का वही है, आप खींच के सपोज कीजिए स्ट्रिंग को यहाँ ले आइए, तो धागा तो आपका वही का वही है, उसी धागे को आप चला रहे हैं ना, उसी धागे को चला रहे हैं। तो कुल मिलाकर इन दोनों लेंथ का जो सम होगा वो क्या होगा बच्चों, that would always remain equal to the length of the string. भाई धागा क्या है, आपने धागा ऐसा ढीला था, आपने उसको खींच दिया, तो ये पूरी धागे की लंबाई है, ये पूरी धागे की लंबाई है। आप धागे को यहां से यहां ले आइए तो भी वही का वही धागा रहेगा। भाई ऑफ कोर्स ये लेंथ बढ़कर ये हो गई, देखिएगा, गौर कीजिएगा, पहले ये लेंथ छोटी थी, ये लेंथ बढ़ गई, लेकिन अब पहले ये वाली लेंथ थी, अब बच्चों ये छोटी हो जाएगी, क्योंकि कुल मिलाकर जो धागा है उसकी जो लेंथ है that is a constant quantity. String की जो लंबाई है बच्चों वो एक नियत राशि है, और स्ट्रिंग की लेंथ अगर एक कांस्टेंट क्वांटिटी है बच्चों तो आप उसको यहाँ से यहाँ लेके आइए तब भी लेंथ वही की वही रहेगी, आप उसे यहाँ से यहाँ लेके आइए तब भी लेंथ वही की वही रहेगी, आप उसे यहाँ से यहाँ ले आइए तब भी लेंथ वही की वही रहेगी। सो कुल मिलाकर ये जो सिचुएशन होगी बच्चों, in this condition the length, इन दोनों पार्ट्स की लेंथ का जो सम है that would always remain equal to the length of the string. ये है बच्चों एलिप्स की डेफिनेशन कि आप कुछ भी कर लीजिए, उसको मूव कराएंगे तो हमेशा इन दोनों पिन से जो डिस्टेंस का जो सम आएगा बच्चों that would always remain equal to the length of the string. तो, आ, उसने कहा कि बच्चों जितने भी प्लैनेट्स हैं, ये सन है बच्चों, ये सन है, तो जितने भी प्लैनेट है, कोई प्लैनेट ऐसे घूम रहा है तो कोई प्लैनेट ऐसे घूम रहा है, तो कोई प्लैनेट ऐसे घूम रहा है, तो कोई प्लैनेट ऐसे घूम रहा है, तो कोई प्लैनेट ऐसे घूम रहा है। जितने भी प्लैनेट्स हैं बच्चों वो अलग-अलग एलिप्टिकल पाथ में चक्कर लगाते हैं। हम ऐसा नहीं कि सब कई, कई बार कुछ, कुछ लोग ड्रॉ करने के लिए उस डायग्राम को अच्छा बनाने के लिए वो ऐसा बना देते हैं कि एक एलिप्स ऐसा होगा बेटा, एक एलिप्स ऐसा होगा, ऐसा बना देते हैं। लेकिन प्रैक्टिकली ऐसा नहीं कि बिल्कुल सबके सब एलिप्स एक ही डायरेक्शन में रखें, कोई ऊपर है तो कोई तिरछा है तो कोई इधर है। भाई हम पढ़ते हैं, अखबारों में पढ़ते हैं आप लोग, और कुछ कुछ लोगों को तो ये जो, अम, सोलर सिस्टम होता है उसमें बहुत इंटरेस्ट होता है, तो न्यू-, जो तमाम टीवी, टीवी चैनल हैं या, अम, वीडियोस वगैरह भी नेट पे देखते रहते हैं, तो उसमें देखते हैं भैया कि हम लोग पढ़ते हैं कि भैया आज फलाना प्लेनेट अर्थ के सबसे क्लोज आ गया, आज फलाना स्टार अर्थ के सबसे क्लोज आ गया, या ये फलानी जो तूफान आया था ये तूफान इसलिए आया था क्योंकि आज अर्थ के सबसे क्लोज ये satellite आया था या प्लेनेट आया था और उस कारण gravitation का फोर्स लगा और उस कारण से जो है साहब तूफान आ गया या समुद्र में तूफान आ गया। तमाम तरह की जो बातें होती हैं तो वो इसी कारण होती है क्योंकि सब एक ही डायरेक्शन में एक ही तरह से नहीं घूमते। अगर एक ही तरह से घूमते तो फिर वो वाली शायद बातें नहीं आ पाती कि साहब लीस्ट डिस्टेंस पर आ रहे हैं या सबसे ज़्यादा डिस्टेंस पर हैं। ऐसा हर किसी का एलिप्स अलग-अलग होता है, इसीलिए ये प्रैक्टिकली बात हो पाती है। तो एनीवेज सबसे पहली बात हमने क्या देखी बच्चों, जितने भी प्लैनेट्स हैं वो सब के सब सन के अराउंड एलिप्टिकल पाथ में चक्कर लगाते हैं और सन उस एलिप्स के किसी भी एक फोकस पर होगा। भाई जैसे ये एलिप्स था, जैसे ये वाला हम मैंने एलिप्स बनाया, तो इस एलिप्स में दो फोकस थे, इस एलिप्स में दो फोकस थे, एक यहाँ पर था एक यहाँ पर था, तो दोनों में से किसी एक फोकस पर सन होगा। ये एक बात है बच्चों। अब अगली बात हम लोग यहाँ पर देखते हैं बच्चों, ये यहाँ पर एक्चुअली केपलर ने तीन लॉज दिए और तीनों ही लॉज बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट हैं और तीनों ही लॉज के ऊपर, अ, जो है कॉन्सेप्चुअल या न्यूमेरिकल काइंड की प्रॉब्लम्स बनती होती हैं। तो पहली बात तो आपको ये समझ में आ गई। अब देखिए साहब, मैंने ये एक रफली एक एलिप्स ड्रॉ कर दिया, I have drawn a rough ellipse, मैंने एक रफ एलिप्स बना दिया बच्चों। और ये क्या है आपके पास में, अ, सन है। सपोज कीजिए सन का मास क्या बच्चों, एम एस। सन का मास मैंने मान लिया एम एस। अब ये मेरे पास में अर्थ है, सपोज कीजिए मैंने एग्जांपल के तौर पर बच्चों अर्थ ले लिया, अर्थ ले ली और सपोज कीजिए इस इंस्टेंट पर इसकी जो वेलोसिटी है, आपको पता है एक बात तो जब कभी कोई बॉडी कर्व्ड पाथ पे चलती है तो direction of velocity is always tangential to the direction, tangential रहती है कर्व पर। तो साहब ये वेलोसिटी है, ये लीजिए इस जगह पे वेलोसिटी है और इस जगह पर बच्चों ये है रेडियस वेक्टर, ये है रेडियस वेक्टर और ये है वेलोसिटी वेक्टर। भाई ये कौन सा वेक्टर है? वेलोसिटी वेक्टर। और ये कौन सा वेक्टर है? Radius vector. अब बच्चों अगर मैं इस पर्टिकुलर मोमेंट पर इस पर जो मैं टॉर्क निकालता हूं, सपोज कीजिए अगर मैं इस पर टॉर्क निकालता हूं तो टॉर्क क्या होता है बच्चों? टॉर्क जो होता है वो होता है R vector cross P vector. भाई टॉर्क अगर हम निकालते हैं सपोज कीजिए, या सॉरी टॉर्क क्या होता है बच्चों? R vector cross F vector. भाई हम अगर कभी भी किसी पार्टिकल पर कितना टॉर्क लग रहा है तो वो टॉर्क कितना लग रहा है तो वो निकालने के लिए हम क्या करेंगे बच्चों, R vector cross F vector करेंगे। अब देखिए ये आर वेक्टर और एफ क्या, इस प्लेनेट पर सन ने फोर्स लगाया तो कितना फोर्स लगाया बच्चों, वो जो फोर्स लगा आ, वो लगा कितना, वो रहेगा बच्चों अगर मैं वेक्टर फॉर्म में लिखूं तो कितना रहेगा, minus G M S mass of sun small M mass of planet, जैसे मैंने यहां पर लिया है, अपॉन आर क्यूब इंटू क्या बच्चों, आर वेक्टर। यही होगा। हम लोग Newton's law of gravitation पढ़ चुके हैं बच्चों और बकायदा उसको वेक्टर फॉर्म में भी हम लोगों ने देखा था। तो वेक्टर फॉर्म में अगर हम फोर्स की वैल्यू लिखें तो वो कितनी होगी बच्चों, minus G M one M two upon R cube into R vector, ये कुछ होगा। अब बच्चों यहां पर यदि हम देखें तो क्या होगा, minus G M S into small M upon R cube, और बाकी भाई ये तो जो पूरे quantity, this is a scalar quantity, ये पूरी एक स्केलर क्वांटिटी, और यहाँ जो आपके पास में आ गया बच्चों that is R R vector cross R vector, ये R vector cross R vector आ गया, और इसको सॉल्व कर लेंगे बच्चों तो ये कितना आ जाएगा, ये जीरो आ जाएगा। देखिए ये आर वेक्टर था और minus G M S M upon R cube आ गया into R vector cross R vector कर दीजिए, you will find equal to zero. मतलब क्या आ गया बच्चों, हमने ये देखा कि जब प्लेनेट सन के अराउंड चक्कर लगा रहा है, जब प्लेनेट सन के अराउंड घूम रहा है, when planet is revolving around sun, तो what you find, आप देखिए जो टॉर्क आ रहा है बच्चों वो जीरो आ रहा है। टॉर्क कैसे निकालेंगे, मैं फिर बोल रहा हूं बच्चों, फोर्स का जो मोमेंट होता है उसे हम बोला करते हैं torque, that you have seen in rotational motion. तो बच्चों वो होगा आर क्रॉस एफ और एफ की वैल्यू इतनी है, सॉल्व करेंगे ये आ गया जीरो। क्यों? क्योंकि किसी वेक्टर का उसी वेक्टर के साथ में क्रॉस प्रोडक्ट जो होता है बच्चों वो जीरो होता है। तो इस आधार पर टॉर्क अगर जीरो आ गया बच्चों, ये टॉर्क की वैल्यू जीरो आ गई, और टॉर्क होता है बच्चों rate of change of angular momentum के बराबर। और टॉर्क जो होता है बच्चों that is equal to rate of change of angular momentum, कोणीय संवेग में परिवर्तन की दर के बराबर होता है। भाई हम लोग न्यूटन लॉ ऑफ gravitation पढ़ते हैं और, और न्यूटन का सेकंड लॉ पढ़ते हैं। न्यूटन का सेकंड लॉ क्या होता है, और फोर्स जो होता है बच्चों that is equal to rate of change of linear momentum.
फोर्स होता है rate of change of linear momentum और टॉर्क जो होता है बच्चों that is equals to rate of change of angular momentum. This is Newton, uh, Newton second law in, uh, linear motion, translatory motion, and this is Newton second law in rotational motion. तो ये आ गया बच्चों। और इस आधार पर मैं क्या बोल सकता हूं, इस आधार पर मैं बोल सकता हूं कि जो एंगुलर मोमेंटम रहेगा बच्चों, rate of change of angular momentum zero है और rate of change of angular momentum zero, तो change of angular momentum zero और change of angular momentum zero, तो एंगुलर मोमेंटम जो रहेगा भैया वो कांस्टेंट रहेगा। भाई rate of change of angular momentum zero है तो change in angular momentum zero है, तो इससे एंगुलर मोमेंटम जो आएगा बच्चों that would be a constant quantity. इस तरीके से जो एंगुलर मोमेंटम आएगा बच्चों वो कांस्टेंट रहेगा, एंगुलर मोमेंटम में कोई चेंज नहीं आएगा। तो ये बच्चों, आ, केपलर के जो तीन लॉज हैं उनका लॉ है एक, ये जो क्या बोलता है बच्चों, ये लॉ ये बोलता है कि जब भी कभी कोई प्लेनेट सन के अराउंड घूमता है, when any planet moves around sun then its angular momentum remains constant. क्योंकि देखिए इस केस में टॉर्क कितना लग रहा है, टॉर्क जीरो लग रहा है, कोई टॉर्क नहीं लग रहा, टॉर्क कुछ भी नहीं लग रहा बच्चों, और टॉर्क नहीं लगने के कारण एंगुलर मोमेंटम कांस्टेंट रहेगा। और अगर एंगुलर मोमेंटम बच्चों कांस्टेंट है, एंगुलर मोमेंटम कांस्टेंट है, तो एंगुलर मोमेंटम की वैल्यू क्या होती है बच्चों, I into omega. Angular momentum की वैल्यू क्या होती है बच्चों, आई इंटू ओमेगा। हम जानते हैं बच्चों जिस तरह से लीनियर मोमेंटम, लीनियर मोमेंटम होता है मास इंटू वेलोसिटी, उसी तरीके से जो एंगुलर मोमेंटम होता है बच्चों वो होता है I into omega. So angular momentum will remain constant, angular momentum जो है वो कांस्टेंट रहेगा। हम यहाँ पर ये जो एंगुलर मोमेंटम है ये किसका एंगुलर मोमेंटम है, this is the angular momentum of the planet with respect to sun, जिसके अराउंड घूम रहा है। This is the angular momentum of the planet, जैसे कि एग्जांपल के तौर पे अर्थ, और विथ रिस्पेक्ट टू सन जिसके अराउंड motion हो रहा है। ये आपको ध्यान देना बच्चों। So this I into omega is, मैं लिखे देता हूं, चलिए यहाँ पर ये जो एल है या जिसकी वैल्यू आई इंटू ओमेगा है, that is equal to angular momentum, angular, uh, momentum, कोणीय संवेग जिसे हिंदी में कहते हैं बच्चों। This is angular momentum of a planet, planet with respect to sun. सूर्य के सापेक्ष कोणीय संवेग, सूर्य के सापेक्ष कोणीय संवेग आ गया बच्चों, तो आई इंटू ओमेगा जो है that would remain a constant quantity, वो एक नियत राशि रहेगी, और वो नियत राशि किसके बराबर रहेगी बच्चों, ये आपने देखा। अब देखिए ये जो प्लैनेट है बच्चों वो सन से एक कांस्टेंट डिस्टेंस पर नहीं घूम रहा है, उसकी डिस्टेंस लगातार चेंज हो रही है, उसकी डिस्टेंस लगातार चेंज हो रही है बच्चों। अभी प्लेनेट यहाँ पर है, फिर थोड़े टाइम बाद यहाँ आता है, फिर यहाँ आता है, फिर यहाँ आता है, तो ये इसकी डिस्टेंस जो है बच्चों लगातार चेंज होती है, डिस्टेंस कॉन्टिन्यूसली चेंजेस। अब देखिए सन से अगर एक कांस्टेंट डिस्टेंस पर नहीं घूम रहा कि हम बोले हाँ हाँ वो एक सर्कुलर पाथ में घूम रहा है, सर्कुलर पाथ में घूम रहा है और सन उसके सेंटर पर है, अगर ऐसा होता तो फिर उस केस में क्या होता, प्लैनेट की सन से जो डिस्टेंस है वो हमेशा सेम रहती। और अगर प्लैनेट की सन से डिस्टेंस हमेशा सेम रहती तो लाजमी है बच्चों जितने भी वेदर होते हैं, जितने भी आ, मौसम होते हैं जिसे हिंदी में कहा जाता है मेरे ख्याल से, वो सारे मौसम या सारे वेदर जो होते हैं बच्चों वो एक जैसे होते हैं। समर सीजन उतने टाइम का होता, वेदर मौसम सीजन जो भी बोल दीजिए आप उसको, आ, समर या विंटर सबका ड्यूरेशन एक जैसी होती, पर ऐसा नहीं होता, अलग अलग वेदर की ड्यूरेशन अलग होती है। भाई आम, जो है आपके पास में कोई मौसम बड़ा है तो कोई मौसम छोटा है, तो उसके पीछे रीज़न क्या है, क्योंकि इसकी जो डिस्टेंस है वो लगातार चेंज हो रही है, डिस्टेंस लगातार चेंज हो रही है, इसलिए वेदर भी जो होते हैं बच्चों वो अलग अलग होते हैं, एक जैसे नहीं होते, एक जैसे ड्यूरेशन के नहीं होते, और सीजन जो होते हैं वो सभी अलग अलग उसके होते हैं। तो ये हमने देखा बच्चों। अब मैं पर्टिकुलरली बताऊं बच्चों, ये वो सिचुएशन है जिस समय प्लैनेट, जिस समय आप यहां पर देख रहे हैं, तो this is the situation when planet is the closest, planet is closest to the sun. ये वो टाइम है बच्चों जब प्लैनेट सन के सबसे क्लोज है, सबसे निकट है, और इस जगह को बच्चों हम लोग पी से रिप्रेजेंट किया करते हैं। When planet is closest to sun, ये सन है, दिस इज सन, और इसके मास को हमने एम एस लिखा है, ठीक है। तो ये वो सिचुएशन है बच्चों जब वो सबसे क्लोज होता है, और सबसे क्लोज वाली जो पोजीशन होती है बच्चों उस पोजीशन को हम बोला करते हैं पेरीहीलियन। क्या बोला करते हैं बच्चों इसको? पेरीहीलियन। पेरीहीलियन क्या होती है बच्चों? When planet is closest to the sun, उसे आपने पेरीहीलियन बोला। और जब प्लैनेट सन से मैक्सिमम डिस्टेंस पर है, this is the maximum distance, ये देखिए ये कौन सी डिस्टेंस है बच्चों, this is the minimum distance, and what is this, this is the maximum distance. भाई ये आपके पास में मैक्सिमम डिस्टेंस है और ये मिनिमम डिस्टेंस है, ये लीजिए। तो मिनिमम डिस्टेंस वाली पोजीशन को पेरीहीलियन बोलते हैं, और बच्चों जो मैक्सिमम वाली होती है उससे हम बोला करते हैं बच्चों एपीहेलियन, उसे हम क्या बोला करते हैं, एपीहेलियन। ये लीजिए साहब। तो ये आपके पास में बच्चों जो है मिनिमम डिस्टेंस वाली जो पोजीशन होती है बच्चों, जो मिनिमम डिस्टेंस वाली पोजीशन होगी वो पी से रिप्रेजेंट की जाएगी, और मैक्सिमम वाली को हम किससे रिप्रेजेंट करेंगे बच्चों, उससे हम रिप्रेजेंट करेंगे आपके ए से। अब यहां पर थोड़ी सी बात हम और करते हैं, चलिए मैं आपको बताता हूं इसमें एक बात। देखिए हमने क्या देखा बच्चों, इस केस में एंगुलर मोमेंटम कांस्टेंट है, और एंगुलर मोमेंटम का जो बेसिक फार्मूला होता है बच्चों वो आई इंटू ओमेगा होता है, उसमें कोई संशय संदेह प्रश्नवाचक चिन्ह नहीं है। अब यदि बच्चों हम प्लैनेट के बारे में बात करें तो प्लैनेट सन से बहुत ज्यादा डिस्टेंस पर होता है। Planet is at very large distance from sun. Very large से मतलब क्या, सन और अर्थ का जो साइज है, सन का और अर्थ का जो साइज है या सन और प्लैनेट का जो साइज है उसके कंपैरिजन में डिस्टेंस बहुत ज्यादा है, उसके कंपैरिजन में डिस्टेंस बहुत ज्यादा है। सो प्लैनेट जो है बच्चों, कोई भी प्लैनेट हो हमारे पास में, जो भी सोलर सिस्टम में प्लैनेट्स हैं, वो कोई भी प्लैनेट के बारे में अगर मैं बात करता हूं तो हर कोई प्लैनेट की डिस्टेंस सन से बहुत ज्यादा होती है। सो प्लैनेट जो है बच्चों that behaves like a point mass, that behaves like a point mass, एक बिंदु द्रव्यमान की तरह काम करेगा। अगर वो मास खूब बड़ा सा होता तो फिर नहीं। यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर एक्चुअली बच्चों डिस्टेंस बहुत ज्यादा है, डिस्टेंस जो है बच्चों वो बहुत ज्यादा है और जो साइज है बच्चों वो बहुत कम है। तो ये पॉइंट मास हो गया। और पॉइंट मास हो जाने के कारण क्या होता है, पॉइंट मास हो जाने के कारण देखिए एंगुलर मोमेंटम की बेसिक डेफिनेशन तो अनडाउटेडली बच्चों आई इंटू ओमेगा होती है। जो होती है बच्चों डिस्टेंस वो क्या होती है, एंगुलर मोमेंटम का basic formula I into omega, भी लीनियर मोमेंटम मास और वेलोसिटी का प्रोडक्ट है, वैसे ही एंगुलर मोमेंटम बच्चों आई और ओमेगा का प्रोडक्ट है। अब यहां पर बच्चों अगर वो एक पॉइंट मास हो, अगर वो एक पॉइंट मास हो तो फिर एंगुलर मोमेंटम किसके बराबर होगा बच्चों, एम वी आर के बराबर होगा। एक्चुअली इसका फार्मूला हम लोगों ने देखा है कैसे आया था बच्चों, आई जो होगा that would be equal to M R square और ओमेगा जो होगा बच्चों that would be equal to V by R, और इस तरीके से इनको सॉल्व कर लेंगे तो क्या पाएंगे बच्चों, ये हो जाएगा M V R, M V R हो जाएगा। तो जो एंगुलर मोमेंटम आ रहा है बच्चों, जो कोणीय संवेग आ रहा है वो किसके बराबर आएगा, एम वी आर। बस इस एम वी आर में आपको ध्यान रखना है कि वी और आर दोनों म्यूचुअली परपेंडिकुलर होना चाहिए। हम लोगों ने, अ, इस पर प्रॉब्लम्स बनाई हैं बच्चों, जिसमें अगर परपेंडिकुलर नहीं भी है तो आप क्या करते थे, आप v और r दोनों में से एक को फिक्स करके दूसरे को उसके परपेंडिकुलर रिजॉल्व कर लिया करते थे। भाई आपने v को फिक्स करके r को उसके परपेंडिकुलर कर लिया, या फिर, अ, r को फिक्स करके v को उसके परपेंडिकुलर कर लिया, ऐसा ही करते थे। तो ये मैंने ऐसा लिख दिया बच्चों। तो एंगुलर मोमेंटम जो है वो हो जाएगा एम वी आर। अब आ, बस ये ध्यान रखना कि वी और आर जो है दोनों म्यूचुअली परपेंडिकुलर होना चाहिए। और अगर कभी भी कोई बॉडी बच्चों कर्व्ड पाथ पे चलती है तो direction of velocity is always tangential, uh, to the curved path, ये हम लोग जानते हैं। तो अब यहाँ पर बच्चों देखिए, मैं इसे मिटा कर वापस से बनाता हूँ। यहाँ पर थोड़ा सा डायग्राम थोड़ा सा कंजेस्टेड हो गया था, और अगर कहीं भी आप किसी मूवमेंट पर, अ, कुछ चीज़ कॉपी नहीं कर पाए हो तो आप भैया यहाँ एक अच्छी बात है कि आप जब मर्जी अपने मर्जी से, अ, सर को आगे पीछे दौड़ा सकते हो, आ, थोड़ा सा पीछे थोड़ा सा आगे, ज़्यादा सर आपको समझना हो वहाँ से आप ले जा सकते हैं। एनीवेज सो बच्चों ये देखिए, ये तो हो गया हमारा सन, सूर्य, सूर्य देवता है भैया, जिनके, अ, दर्शन हम सवेरे सवेरे किया करते हैं, इनको जो है जल भी चढ़ाया करते हैं। एनीवेज सो बच्चों ये जो है this is, अ, ये जो डिस्टेंस है बच्चों, ये आपके पास में पेरीहेलियन की डिस्टेंस है, जिसे मैंने आरपी लिख दिया, जो मिनिमम डिस्टेंस है बच्चों। और ये कौन सी डिस्टेंस है, this is the maximum distance, जिसे आपने आर ए लिख दिया। अब बच्चों यहाँ पर जो डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी आएगी, ये जो यहाँ पर वेलोसिटी आएगी वो ऐसी आएगी, और यहाँ जो वेलोसिटी आएगी बच्चों वो ऐसी आएगी। But direction of velocity is always tangential to the curve. Curved path पर अगर कोई बॉडी मूव करती है, टू डायमेंशनल motion में हम लोग ये पढ़ चुके हैं। सो ये वीपी और ये वीए, ये रहेगा बच्चों। अब क्या बोला आपने, आपने बोला भैया कि इस केस में जो एंगुलर मोमेंटम है, जो आई इंटू ओमेगा होता है, जो एम वी आर के बराबर होगा, क्योंकि यहाँ पर एक पॉइंट मास की तरह वो काम कर रहा है। So that would remain a constant quantity. अब देखिए बच्चों, जो, जो एंगुलर मोमेंटम पेरीहेलियन पर होगा वही एपीहेलियन पर होगा।
भाई what is the angular momentum here, is the angular momentum here, ये लीजिए। अब उस बेसिस पर क्या होगा बच्चों, M V P R P is equal to कितना बच्चों, M V A R A. अब यहाँ एक बात, एक अच्छी बात हमारे लिए मालूम है क्या है, यहाँ पर एक अच्छी बात यह है कि जो, जो वेलोसिटी है बच्चों वो रेडियस के परपेंडिकुलर ही है। यहाँ पर देखिए ना, velocity is perpendicular to radius, here also velocity is perpendicular to radius, so that is a good thing for us कि वेलोसिटी इस जगह पे भी रेडियस के परपेंडिकुलर है और इस जगह पर भी वेलोसिटी रेडियस के परपेंडिकुलर है। So you need not to resolve, otherwise क्या हो सकता है, अगर वो नहीं दे रखा है तो हमें रिजॉल्व करना पड़ेगा, हमें उसे रिजॉल्व करना पड़ेगा भैया। तो देखिए यहाँ पर वेलोसिटी रेडियस परपेंडिकुलर थी, यहाँ पर भी थी, तो भाई ये हो गया। अभी एम एम क्या हो गया बच्चों, कैंसिल हो गया। सो वी पी आर पी बराबर क्या बच्चों, V A R A. V P R P बराबर क्या बच्चों, वी आर ए। और इसको दूसरी भाषा में बोलूं मैं अगर एक बात, देखिए ये आर पी वाली डिस्टेंस मिनिमम है, मतलब आप देखिए वेलोसिटी और रेडियस इन दोनों का जो प्रोडक्ट आ रहा है बच्चों that is equal on both the side, दोनों साइड इक्वल है। वेलोसिटी और रेडियस का प्रोडक्ट इधर और वेलोसिटी और रेडियस का प्रोडक्ट इधर, माशाअल्लाह दोनों जगह बच्चों वो प्रोडक्ट कांस्टेंट है। जो वेलोसिटी रेडियस का प्रोडक्ट इस तरफ आया वही वेलोसिटी रेडियस का प्रोडक्ट इस तरफ आया, तो दोनों जगह पर वेलोसिटी और रेडियस के प्रोडक्ट सेम है। और अगर दोनों जगह पर बच्चों वो प्रोडक्ट सेम है, इसका क्या मतलब हुआ कि अगर एक क्वांटिटी बढ़ाएंगे तो दूसरी क्वांटिटी कम हो जाएगी। When you increase one quantity, another quantity is decreased, because to keep their product constant, if you elevate one quantity, another has to be depressed down, and if you depress the one quantity, then another would be automatically updated. So what would happen बच्चों, here which is minimum, ये डिस्टेंस मिनिमम है और यहाँ जो वेलोसिटी आएगी बच्चों that would be maximum, और यहाँ पर डिस्टेंस मैक्सिमम है, so here velocity would be minimum. तो बच्चों यहाँ पर वेलोसिटी मैक्सिमम होगी और यहाँ पर वेलोसिटी मिनिमम हो जाएगी। पिक्चर क्लियर हुई होगी मेरे ख्याल से बच्चों। यहाँ पर जो वेलोसिटी आई होगी वो क्या आई होगी, मैक्सिमम, और यहाँ पर जो वेलोसिटी आई होगी बच्चों वो क्या आई होगी, मिनिमम। भाई जब डिस्टेंस बढ़ी तो वेलोसिटी छोटी, क्योंकि दोनों का प्रोडक्ट कांस्टेंट है, दोनों का प्रोडक्ट कांस्टेंट है बच्चों, तो जहां पर रेडियस ज्यादा वहां पर वेलोसिटी कम, जहां पर रेडियस कम वहां पर वेलोसिटी ज्यादा होगी। ये लीजिए साहब। अब थोड़ा सा मैं आगे बढ़ूं, मेरे ख्याल से बढ़ना भी चाहिए, है ना। तो ये तो हो गया बच्चों वीपी इंटू आरपी बराबर वी ए इंटू आर ए। मेरे ख्याल से आपको ये पिक्चर क्लियर हुई है। हम इसमें थोड़ा सा बच्चों देखते चलिए, एक छोटा सा सम मैं आपको बताता हूँ, बड़ा छोटा सम दिखाता हूँ बच्चों। आपको बोल रखा है कि किसी प्लैनेट की, बड़ा लुच्चा सा क्वेश्चन दे रहा हूँ बच्चों, किसी प्लैनेट की सन से मिनिमम और मैक्सिमम डिस्टेंस 1.5 into ten to the power six kilometre और 7.5 into ten to the power six kilometre है।
क्या बोला बच्चों? किसी प्लैनेट की सन से मिनिमम और मैक्सिमम डिस्टेंस ये है, और उसकी जो मैक्सिमम वेलोसिटी है बच्चों, उसकी जो मैक्सिमम वेलोसिटी है वो है साहब 600 किलोमीटर पर सेकेंड। उसकी जो मैक्सिमम लीनियर स्पीड है बच्चों दैट इज 600 किलोमीटर पर सेकेंड। आपको क्या करना है बच्चों, आपको उसकी मिनिमम स्पीड बतानी है। A planet is revolving around sun in elliptical path, its minimum and maximum positions are these with respect to sun. It is इसकी मैक्सिमम लीनियर स्पीड जो है बच्चों वो इतनी है, उसकी मिनिमम लीनियर स्पीड आपको बतानी है। तो छोटा सा काम है बच्चों, वीडियो को पॉज करके आप करिए। देखिए मैक्सिमम वेलोसिटी कहाँ आएगी, पेरीहेलियन पे, और मिनिमम कहाँ आएगी, एपीहेलियन पे आएगी बच्चों। यहाँ पर मैक्सिमम स्पीड आएगी, क्यों? क्योंकि डिस्टेंस मिनिमम <clears throat> सॉरी, अब अगर ये डिस्टेंस मिनिमम बच्चों तो यहाँ पर स्पीड मैक्सिमम <clears throat> और यहाँ डिस्टेंस मैक्सिमम तो स्पीड मिनिमम। मतलब मैं यूं बोल सकता हूं बच्चों, देखिए इस आधार पर हमारे पास में ये आया था तो, अ, पेरीहेलियन पर बच्चों, अ, डिस्टेंस मिनिमम होगी और डिस्टेंस मिनिमम तो वहां पे वेलोसिटी मैक्सिमम। पेरीहेलियन पर डिस्टेंस मिनिमम, पेरीहेलियन पर डिस्टेंस मिनिमम तो स्पीड मैक्सिमम। और दूसरी बात बच्चों, आप पेरीहेलियन पर अगर डिस्टेंस मिनिमम और मैक्सिमम, एपीहेलियन पर, सॉरी एपीहेलियन पे डिस्टेंस मैक्सिमम होगी तो स्पीड मिनिमम होगी। बाई चांस यहाँ एक अच्छी बात, इन दोनों पॉइंट्स की विशेषता क्या है, इन दोनों पॉइंट पे बच्चों रेडियस और वेलोसिटी परपेंडिकुलर है, दोनों परपेंडिकुलर है। तो ये हो गया बच्चों। अभी देखिए मैक्सिमम स्पीड कितनी है, मैक्सिमम स्पीड है बच्चों 600 और मिनिमम डिस्टेंस, मिनिमम डिस्टेंस है बच्चों 1.5 इंटू टेन की पावर 6। भाई मैक्सिमम स्पीड है इतनी, मिनिमम डिस्टेंस है इतनी, और minimum speed I need to determine, minimum speed इतनी, और मैक्सिमम डिस्टेंस जो है बच्चों दैट इज 7.5 इंटू टेन टू द पावर 6। ये मैक्सिमम डिस्टेंस, ये मिनिमम डिस्टेंस, ये मैक्सिमम स्पीड और ये मिनिमम स्पीड। और इसको आप हल कर लीजिए बच्चों, इसको सॉल्व कर लीजिए बहुत सरलतापूर्वक, मेरे ख्याल से मैं निकाल लूंगा। इट इज 120 किलोमीटर पर सेकेंड, इट इज 120 किलोमीटर पर सेकेंड। तो ये आपके पास में क्या आ गई बच्चों, मिनिमम स्पीड आ गई। सिंपल सा क्वेश्चन था। चलिए एक और क्वेश्चन मैं आपको देता हूं बच्चों, एक और क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूं, ये तो होप आप लोगों ने कर ही लिया। हमको पूछा है बच्चों, एक प्लैनेट की सन से मिनिमम डिस्टेंस आर नॉट है। क्वेश्चन ध्यान से सुनिएगा, एक प्लैनेट की सन से मिनिमम डिस्टेंस है आर नॉट और मैक्सिमम स्पीड है v naught. Minimum distance of a planet from sun is R naught, maximum speed is v naught. और आपसे बोला है बच्चों determine speed of the planet at an instant when its distance from sun is r. Determine the speed of the planet at an instant when its distance from sun is r and at that time velocity vector, velocity vector is making angle alpha with the radius vector. Question को ध्यान समझ लीजिएगा बच्चों। क्वेश्चन में हमसे ये कहा गया है बच्चों की एक प्लेनेट है जो सन के अराउंड एलिप्टिकल पाथ में घूम रहा है, उसकी मिनिमम डिस्टेंस प्लेनेट से आर नॉट, उसकी मैक्सिमम स्पीड है v naught. Determine speed of the planet at an instant when its distance from sun is r and at that moment velocity vector is making angle alpha with the radius vector. So do one thing, keep the video on pause and try yourself. This will be the best way to progress ahead. चलिए साहब, जब आप इसको करेंगे तो कैसे करेंगे हम देखते हैं। क्वेश्चन बड़ा सिंपल सा है बच्चों, क्वेश्चन बड़ा साधारण सा है, बहुत सरल सा क्वेश्चन है। हमें क्या करना है बच्चों, ये लीजिए, हमें यहाँ पर ये कुछ ऐसी सिचुएशन आ गई। अभी देखिए मैंने डायग्राम बनाया बच्चों, दिस इज सन, ये, अ, सूर्य देवता है बच्चों, और सॉरी सम नहीं है, सन है। अभी ये लीजिए, और इसकी आपको क्या बोला बच्चों, इसकी जो मिनिमम डिस्टेंस है, इसकी जो मिनिमम डिस्टेंस है भैया वो आर नॉट है, और इसकी जो मैक्सिमम स्पीड है बच्चों वो वी नॉट है। हमें ये बोला है बच्चों कि उस प्लेनेट की सन से जो मिनिमम डिस्टेंस है, उस प्लेनेट की सन से जो मिनिमम डिस्टेंस है वो आर नॉट है, और उस समय उसकी जो स्पीड है बच्चों वो वी नॉट है। होप ये पिक्चर समझ में आई है आपको बच्चों। ये सन है आपके पास में, इसकी मिनिमम डिस्टेंस जो है वो है आर नॉट और मैक्सिमम स्पीड है बच्चों कितनी, वी नॉट। ये तो मेरे ख्याल से आपको क्लियर हो गया। और किसी प-, भाई ऑब्वियस सी बात है, जब डिस्टेंस मिनिमम होगी तभी स्पीड मैक्सिमम होगी, ये तो नेचुरल सी बात है। तो हम समझ सकते हैं कि जिस टाइम पर डिस्टेंस आर नॉट है वी नॉट उसी टाइम की वेलोसिटी होगी। भाई कोई हो सकता है ना क्वेश्चन अराइज करे कि उसी समय पे क्यों, तो सर अभी हमने देखा एंगुलर मोमेंटम कांस्टेंट है तो जब वेलोसिटी मैक्सिमम, तो जब डिस्टेंस मिनिमम वेलोसिटी मैक्सिमम, जब डिस्टेंस मिनिमम वेलोसिटी मैक्सिमम, और उल्टा भी हो जाएगा उसका। तो साहब ये डिस्टेंस आर जीरो के टाइम पर ये रहेगा। अब किसी पर्टिकुलर मोमेंट पर प्लेनेट यहाँ पर पहुंचा, घूमते घूमते प्लेनेट यहाँ पर पहुंचा, और इस समय प्लेनेट की सन से डिस्टेंस कितनी है, आर है। इस समय प्लेनेट की सन से डिस्टेंस है आर, और इस पर्टिकुलर मोमेंट पर मुझसे पूछी है भैया उसकी speed. I want to determine its speed and which we know that is always tangential to the curved path. So velocity मुझे कैलकुलेट करनी है, और यहाँ पर ये गिवन है बच्चों की जो रेडियस वेक्टर है, जो रेडियस वेक्टर है बच्चों वो रेडियस वेक्टर ऐसा रहेगा। रेडियस वेक्टर जो है बच्चों it is making angle alpha with the velocity vector. That has been said. That has been said कि भैया यहाँ पर जो है हमको वेलोसिटी वेक्टर जो है वो रेडियस वेक्टर के साथ में एंगल अल्फा दे रहा है। भाई यहाँ पर बाई चांस क्या था, रेडियस वेक्टर वेलोसिटी परपेंडिकुलर थे। इस जगह पर भी क्या होता है आपको पता है, रेडियस वेक्टर वेलोसिटी परपेंडिकुलर होते हैं। यहाँ पर दोनों परपेंडिकुलर होते हैं, यहाँ पर भी दोनों परपेंडिकुलर होते हैं, बिल्कुल है भैया है।
अभी जब प्लेनेट यहाँ पर पहुंचा तो क्या हो गया, प्लेनेट जब यहाँ पर पहुंच गया तो डिस्टेंस उसकी आर हो गई, वेलोसिटी उसकी वी हो गई, जो आपको बतानी है। और क्या करेंगे अब ऐसे केस में, क्या करते होते हैं बच्चों, देखिए ये कौन सा वेक्टर था, ये रेडियस वेक्टर था, और ये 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 वेलोसिटी वेक्टर था, ये वेलोसिटी वेक्टर था। अब आप क्या करेंगे बच्चों, वेलोसिटी का वो कंपोनेंट निकालेंगे जो रेडियस के परपेंडिकुलर है। दिस इज दैट कंपोनेंट बच्चों जो कि परपेंडिकुलर, दोनों में से किसी एक को फिक्स करके दूसरे को आपको उसके परपेंडिकुलर रिजॉल्व करना है। You need to resolve keeping one component fix, another component आपको निकालना पड़ेगा। तो आप या तो इसको, सॉरी, एक को फिक्स, we और आर में से एक को फिक्स कर दीजिए, आर को फिक्स करके वी को उसके परपेंडिकुलर कर लीजिए, या आर को फिक्स करके वी को, वी को फिक्स करके आर को उसके परपेंडिकुलर कर लीजिए। तो जैसा देखिए यहाँ पर हमने क्या करा बच्चों, ये आर वेक्टर था, ये वेलोसिटी वेक्टर था, मैंने उसके परपेंडिकुलर कर दिया। अब ये पूरा एंगल कितना था, अल्फा। अब उसमें से ये वाला एंगल कितना बच्चों, 90। अब ये वाला एंगल 90 है बच्चों, तो ये वाला जो एंगल आप देख रहे हैं इस समय, ये वाला एंगल कितना होगा बच्चों, अल्फा माइनस 90। क्यों? क्योंकि पूरा एंगल कितने का है बच्चों, जो पूरा एंगल आपको दिखाई दे रहा है वो पूरा एंगल आपके समक्ष है कितने का, आ, 90 डिग्री, वो अल्फा का। जो पूरा एंगल आपको जो दिखाई दे रहा है बच्चों, ये वाला पूरा एंगल अल्फा है, उसमें से ये 90 चला गया तो बाकी बचा अल्फा माइनस 90, अल्फा माइनस 90 बचा। तो वेलोसिटी का ये जो कंपोनेंट आएगा बच्चों, ये कंपोनेंट किसके बराबर आएगा, v into cos alpha minus 90। भाई ये जो कंपोनेंट होगा ये किसके बराबर होगा, v into cos alpha minus 90। ये मेरे ख्याल से आपको खोपड़ी में आया होगा। भाई आप अगर इस v को इस डायरेक्शन में रिजॉल्व करोगे तो ये एंगल अल्फा माइनस 90 बन रहा है ना, ये एंगल आपको दिखाई दे रहा है भाई, या तो एक्यूट होगा या ऑब्ट्यूस होगा, वो जो भी हो। और जो हो सकता है कि किसी के दिमाग में आए कि सर वो प्लैनेट अगर रेडियस वेक्टर तो आपने ये ली, वेलोसिटी अगर ऐसी ले लें तो भाई वेलोसिटी इस डायरेक्शन में ना लेते हुए वेलोसिटी इस डायरेक्शन में ले लेते हो तो उससे क्या घबराने वाली बात, ये वाला एंगल अल्फा की जगह ये वाला एंगल अल्फा हो जाएगा। भाई velocity vector is making angle alpha with the radius vector, so if somebody is moving in, अगर मैं ऐसा मानता हूं तो ये एंगल अल्फा, और अगर इधर मानेंगे तो ये एंगल अल्फा, उससे कोई घबराने वाली बात नहीं है भैया, ठीक है। अभी ये आ गया, अभी v की वैल्यू कितनी बच्चों की, और यहां पर बच्चों v cos 90 अल्फा माइनस 90 को मैं एक्चुअली अगर बोलूं तो बच्चों इसे मैं क्या लिख सकता हूं, v cos 90 माइनस अल्फा। एक्चुअली वो अल्फा माइनस 90 था, but that could be written as 90 minus alpha. क्यों? इसलिए क्योंकि बच्चों आपको पता हो cos 90 minus theta, cos 90 minus या sorry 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 cos theta और कॉस माइनस थीटा दोनों की वैल्यू सेम होती है। मेडिकल के स्टूडेंट शायद नहीं जानते हो बच्चों, तो याद रखिए। और जो भी देखिए छोटी छोटी जो मैथमेटिकल आइडेंटिटीज आपके सामने आ जाती हैं या कुछ मैथमेटिकल फार्मूले आपके पास में आ जाते हैं, मैं मेडिकल स्टूडेंट को एक एडवाइस करूंगा बच्चों कि जब भी आते हैं तो इनको आप अलग से लिखते चलिए, जिससे आपको ये याद हो जाएंगे।
कई लोगों को आते हैं बट कई लोगों को नहीं आते हैं। तो जिनको नहीं आते हैं उनके लिए मैंने बहुत अच्छी सलाह दी है कि आप एक कॉपी, कोई भी जिस भी कॉपी में आप तमाम तरह के नोट्स आपके बनाते हैं, लेक्चर्स को सुनते हुए देखते हुए, आप उनमें तीन चार पेजेस आखिरी में रखिए और उनके ऊपर अपने नोट्स बनाते चलिए, बहुत आसानी से काम हो जाएगा। तो ये कॉस माइनस थीटा बच्चों कॉस थीटा होता है, तो कॉस अल्फा माइनस नाइन्टी बोलूं या नाइन्टी माइनस अल्फा बोलूं, एक ही बात है, अल्फा माइनस नाइन्टी या नाइन्टी माइनस अल्फा। और कॉस नाइन्टी माइनस थीटा तो बच्चों ये मेरे ख्याल से आप सभी को पता है, आपने पढ़ रखा है, इवन मेडिकल के स्टूडेंट भी जानते हैं कि कॉस नाइन्टी माइनस थीटा होता है sine theta. Cos ninety minus theta क्या होता है बच्चों, साइन थीटा। तो देखिए ये कॉस नाइन्टी माइनस अल्फा हो जाएगा साइन अल्फा। तो देखिए आपने क्या करा बच्चों, वेलोसिटी को इसके परपेंडिकुलर रिजॉल्व किया तो वो v cos alpha minus ninety था, अल्फा माइनस नाइन्टी को नाइन्टी माइनस अल्फा लिख दिया, जिससे वेलोसिटी कितनी आ गई बच्चों, इससे वेलोसिटी आ गई आपके पास में कितनी, वी, वी साइन अल्फा। अब, अब क्या बोला है बच्चों, उन्होंने बोला है कि आपको वेलोसिटी बतानी है। तो आप जानते हैं किसी भी मूवमेंट पर उसका जो एंगुलर मोमेंटम होता है बच्चों एम वी आर, और एम वी आर में ये ध्यान देने वाली बात है कि वेलोसिटी और रेडियस दोनों परपेंडिकुलर होना चाहिए, और दोनों को परपेंडिकुलर करने का तरीका ये है कि आप एक को फिक्स करके दूसरे को उसके परपेंडिकुलर रिजॉल्व कर लीजिए, काम हो जाएगा। तो ये लीजिए साहब, ये आपके पास में मास एम, और इस जगह पर मैं अगर देखूं बच्चों तो इस जगह पर वेलोसिटी और रेडियस दोनों ऑलरेडी म्यूचुअली परपेंडिकुलर हैं। भाई इस जगह पर वेलोसिटी और रेडियस दोनों ऑलरेडी परपेंडिकुलर, तो मुझे कोई मेहनत करना ही नहीं है, I do not need to work hard. भाई अगर इस पर्टिकुलर मोमेंट की बात करूं तो वेलोसिटी और रेडियस दोनों परपेंडिकुलर हैं, ये हो गया। और अगर मैं यहां पर आता हूं तो यहां पर m और वेलोसिटी और रेडियस परपेंडिकुलर नहीं थे तो भी मैंने वेलोसिटी का वो कंपोनेंट निकाल दिया जो रेडियस के परपेंडिकुलर है, जो रेडियस के परपेंडिकुलर है। और वो कंपोनेंट कितना आ रहा है बच्चों, that component is v sine alpha, that component is v sine alpha. और, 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 और क्या, और ये लीजिए उस समय पर रेडियस, ये लीजिए बच्चों। भाई आपने इस पेरीहिलियन पर आपने निकाला तो पेरीहिलियन पर कराया कितना आया, एम वी आर। पेरीहिलियन पर क्या आया बच्चों, एम वी आर आ गया। और इस पॉइंट पर देखा तो क्या आएगा, एम वी आर, लेकिन वी और आर परपेंडिकुलर होना चाहिए। यहाँ ऑलरेडी परपेंडिकुलर थे, no need of no need was there for resolution, but here of course this is a need indeed, so this would be happening something like this. Now what will happen बच्चों, m m क्या हो गया, कैंसिल हो जाएगा, और कैंसिल हो जाने के बाद v की जो वैल्यू आएगी बच्चों आएगी वो v naught r naught upon क्या, v naught r naught upon कितना बच्चों, r sin alpha. ये लीजिए v की वैल्यू जो आ जाएगी बच्चों वो कितनी आ जाएगी, v naught r naught upon r sine alpha. Hope आपको पिक्चर क्लियर हो गई है मैंने जो कही बच्चों। तो ये हमारे पास में बच्चों क्या आ गई, ये हमारे पास में आ गई वेलोसिटी उस पर्टिकुलर मोमेंट पर। तो जैसा मैंने आपसे कहा बच्चों कि एंगुलर मोमेंटम जब हम निकाल रहे हैं तो वो एक चूंकि पॉइंट मास है, डिस्टेंस बहुत ज्यादा है, as such basic formula angular momentum का आई इंटू ओमेगा ही होता है, पर चूंकि यहां पर बच्चों हाँ, पॉइंट मास है, इसीलिए हम बोल सकते हैं कि साहब हाँ आप उसको एम वी आर भी लिख सकते हैं, पर जब भी आप एम वी आर लिखेंगे वेलोसिटी और रेडियस दोनों परपेंडिकुलर होना चाहिए। तो ये हम लोगों ने एक बात करी बच्चों, एक छोटा सा हम सम और करते हैं। चलिए, हमको बोला है बच्चों की कोई प्लैनेट है, कोई प्लैनेट है बच्चों, सपोज करिए उसका मास स्मॉल एम है, जो सन के अराउंड जिसका मास एम एस है उसके अराउंड घूम रहा है, और उस प्लैनेट की उस प्लैनेट की बच्चों सन से जो मिनिमम डिस्टेंस है वो है आरपी, और उस प्लैनेट की सन से जो मैक्सिमम डिस्टेंस है बच्चों वो आर ए है। कोई प्लैनेट है जिसका मास स्मॉल एम है जो कि सन के अराउंड जिसका मास एम एस है के घूम रहा है, प्लैनेट की जो मिनिमम डिस्टेंस है सन से है बच्चों वो है आरपी, प्लैनेट की जो सन से मैक्सिमम डिस्टेंस है बच्चों वो है आर ए। हमें यहां पर ये करना है साहब कि हमें निकालना है उसका angular momentum. Calculate its angular momentum with respect to yes sun. Sun के रिस्पेक्ट में आपको उसका एंगुलर मोमेंटम बताना, तो थोड़ी देर वीडियो को मेरे ख्याल से आपको पॉज करना चाहिए, थोड़ी देर वीडियो को आपको पॉज करना चाहिए और बच्चों खटाखट फटाफट सॉल्व करना चाहिए। चलिए खुद से कोशिश कीजिए बच्चों, यही पैरामीटर्स मेरे ख्याल से हैं दे रखे आपको, और इन पैरामीटर्स में ही आपका काम हो जाएगा, इन पैरामीटर्स में आपका काम हो जाएगा। समबडी में से कि सर एंगुलर मोमेंटम निकालना, सर ये लो अभी बोलता है, मैं क्या बोलता है सर एंगुलर मोमेंटम आएगा sir M V R, sir M V R होगा, और सर आ, सर ऐसा कुछ हो जाएगा सर, सर ऐसा बोल दो M V P R P बोल दो, या फिर सर आप M V A R A बोल दो। सर ये तो एक ही स्टेप का सॉल्यूशन है। सर आपको एंगुलर मोमेंटम निकालना है, एंगुलर मोमेंटम होगा सर एम वी आर, और या तो ये बोल दो या ये बोल दो, ये आ गया। बट अगर आप ऐसा बोल रहे हो बच्चों तो अनफॉर्चुनेटली मुझे कहना पड़ेगा कि आपका आंसर गलत है। क्यों गलत है भैया? क्योंकि मुझे क्या क्वेश्चन में वीपी दे रखा है? नहीं दे रखा। क्या मुझे क्वेश्चन में वी ए दे रखा है? नहीं दे रखा। भाई प्रश्न में मुझे ये चार पैरामीटर्स दे रखे हैं, so answer should be derived in terms of these parameters only. जो आंसर है बच्चों वो इन्हीं पैरामीटर के टर्म्स में आना चाहिए, इनके अलावा कोई और पैरामीटर मुझे वहां पर नजर नहीं आना चाहिए। जो कि आपने आंसर अगर ऐसा बोला या ऐसा बोला तो ये गलत होगा, बिल्कुल गलत होगा। समझ में आ रहा होगा मेरी बात आपको? क्योंकि भाई देखो क्वेश्चन में मुझे जो पैरामीटर दिए हैं, मुझे क्वेश्चन में वी ए नहीं दे रखा, वी पी नहीं दे रखा, तो मैंने अपने मर्जी से बोल दिया कि हाँ साहब ये वी ए और वी पी, ये गलत होगा। भाई आंसर उन्हीं पैरामीटर के टर्म्स में आइए जो पैरामीटर आपको क्वेश्चन में दे रखे हैं। ऐसे तो फिर हम कुछ भी मान लेंगे, हम बोल देंगे let us suppose कि आंसर एक्स है। भाई जो चीज आपने करी है, जो चीज आपने करी है वो आपको बताना पड़ेगी ना कि आपने अगर कुछ चीज मानी है तो आपको उसको एलिमिनेट करना पड़ेगा। आंसर हमेशा उन्हीं पैरामीटर के टर्म्स में होता है जो पैरामीटर क्वेश्चन में आपको दे रखे हैं। तो एक काम कीजिए, सबसे पहली बात बच्चों, ये तो आंसर, अ, होने को ये दोनों सही थे, पर अनफॉर्चुनेटली क्वेश्चन में वीपी नहीं दे रखा, क्वेश्चन में वीए नहीं दे रखा, इसलिए ये कहना गलत है। बट एक बात जानते हैं बच्चों आप, इस पूरी प्रक्रिया में क्या होगा, angular momentum will remain conserved.
एंगुलर मोमेंटम जो है बच्चों वो कंजर्व रहेगा। तो मैं ये बोल सकता हूं, मैंने मान लिया साहब ये जब प्लैनेट घूम रहा है, जब प्लैनेट घूम रहा है, ये लीजिए ये सन है बच्चों, आ, ये इस जगह पर उसकी वेलोसिटी वी पी मान ली, ये डिस्टेंस आर पी है, ये डिस्टेंस आर ए है, ये डिस्टेंस इस पर वेलोसिटी वी है, ये लीजिए। अब एक बात सर्टन है बच्चों कि एंगुलर मोमेंटम कांस्टेंट रहेगा, तो एंगुलर मोमेंटम को कांस्टेंट करा M V P R P बराबर M V A R A, ये हो गया। अब यहाँ पर क्या होगा बच्चों, एम कॉमन निकाल के कैंसिल हो गया, इससे वी पी आर पी बराबर वी ए आर ए आ गया, वी पी आर पी बराबर वी पी आर ए आ गया, ये आ गया बच्चों। अब यहाँ से एक काम कीजिए, आप कोई भी एक वेलोसिटी निकाल दीजिए, सपोज कीजिए वी ए निकालिए, तो वी ए की वैल्यू कितनी आएगी, V P R P upon कितना बच्चों, आर ए, ये आ गया। अब यहाँ पर एक और बात भी बच्चों, जब प्लैनेट सन के अराउंड घूम रहा है तो प्लैनेट और सन के बीच में एक फोर्स लग रहा है जिसे हम बोला करते हैं force of gravitation. When planet is revolving around sun, then one force is acting between planet and sun. What type of force it is? It is gravitational force. And when gravitational force is acting on a body, when gravitational force is acting on a body, bachcho, we know that its mechanical energy remains conserved. When gravitational force is acting on a body, bachcho, we know that its mechanical energy remains conserved. There is no change in mechanical energy. Mechanical energy में कोई चेंज नहीं आएगा बच्चों, मतलब काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी में कोई चेंज नहीं आएगा। क्यों? Because gravitation का फोर्स लग रहा है which is of conservative nature. Conservative force में बच्चों वर्क डन पाथ पर डिपेंड नहीं करता है, वर्क डन पाथ पर डिपेंड नहीं करता है। तो ये आएगा बच्चों। तो जितनी काइनेटिक एनर्जी पी पर थी, यू पर थी, उनका सम उतना ही बच्चों ए पर भी आएगा। ये लीजिए, जो पी पर था वही ए पर आएगा। अब, अब पी पर काइनेटिक एनर्जी कितनी बच्चों, पी पर kinetic energy half M V P square, और पी पर पोटेंशियल एनर्जी कितनी बच्चों, minus capital G M S M upon R P, ये लीजिए। और जब मैं ए पर पहुंचा बच्चों तो ए पर कितना होगा, half M V A square होगा, और साथ में क्या बच्चों, पोटेंशियल एनर्जी जो आएगी वो आ जाएगी कुछ इतनी। ये लीजिए, आपने इस जगह पर काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी निकाले, ये लीजिए आपने भाई दोनों मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व रहेगी, मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व रहेगी क्योंकि gravitation फोर्स है जो कि कंजर्वेटिव है। तो हमने P पर काइनेटिक एनर्जी, P पर पोटेंशियल एनर्जी, A पर काइनेटिक एनर्जी, A पर पोटेंशियल एनर्जी निकाल दी बच्चों। अब यहाँ पर स्मॉल एम तो क्या हो जाएगा बच्चों, कैंसिल हो जाएगा, स्मॉल एम कैंसिल हो गया। और ये जो वी ए की वैल्यू आई है बच्चों, इस वी ए की वैल्यू को मैं यहाँ फीड करता हूँ, तो ये लीजिए, ये कितना बच्चों, अब V P square by two, V P square by two, और, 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 और ये कितना होगा बच्चों, minus G M S sun का mass upon R P is equal to, वी ए, और वी ए की वैल्यू कितनी बच्चों, वी ए की वैल्यू कितनी है, V P R P upon R A है, V P R P upon R A, और उसका स्क्वायर है, इसलिए स्क्वायर भी कर दीजिए, तो लगे हाथों स्क्वायर कर देंगे बच्चों, तो V P square into R P square upon R A square. हो बात खोपड़ी में आई है। क्या करा बच्चों मैंने, मैंने वी ए की जगह पर रखा V P R P upon R A और उसका स्क्वायर कर दूंगा बच्चों तो उसका स्क्वायर हो जाएगा, और फिर minus G M S upon R A, ये कुछ आएगा। और, और, और क्या कर सकता हूं बच्चों, यहां पर मैं अब आ, <laughs> मैं इस वाली क्वांटिटी को लेफ्ट हैंड पे ले आता हूं, इस वाली क्वांटिटी को लेफ्ट हैंड पे ले आता हूं बच्चों, तो ये V P square by two minus, minus क्या होगा बच्चों, V P square by two into R P square upon R A square. ये V P square by two है, जैसा था ऐसा का ऐसा लिखा, यहाँ पे भी V P square by two लिख दिया और R P square upon R A square, ये कुछ आएगा। और राइट हैंड साइड पे क्या होगा बच्चों, राइट हैंड साइड पर जी एम एस अपॉन कितना, आर पी माइनस ये जी एम एस अपॉन कितना, आर ए, ये लीजिए। अच्छी बात, अब इन दोनों में से कुछ कॉमन आ रहा है, इन दोनों में से क्या कॉमन आ रहा है बच्चों, वी पी स्क्वायर कॉमन आ रहा है, V P square upon two common आ रहा है, V P square upon two common आ गया बच्चों, one minus R P square upon R A square और इक्वल्स टू में कितना बच्चों, ये जी, आ, आपके पास में एम एस है और यहाँ पर बच्चों R A minus R P upon R P into into R A. Hope आपको बात खोपड़ी में आई है क्या करा मैंने बच्चों, इन दोनों में से V P square by two common आ गया, आ गया तो बचेगा इधर बचेगा वन और इधर बचेगा R P square upon R A square, और यहां से बच्चों capital G M S common आ जाएगा, तो यहां आ जाएगा आर ए, यहां पर आ जाएगा R P upon R P into R A. अब क्या होगा बच्चों, अब होगा ये कि V P square upon two into ये होगा बच्चों R A square minus R P square, इसका इधर मल्टीप्लाई कर दिया, जब इसका इधर मल्टीप्लाई कर देंगे तो यह आएगा और अपॉन में आर ए स्क्वायर, ये लीजिए, और इक्वल टू में capital G M S into क्या बच्चों, R A minus R P upon R A into R P, ये कुछ आ गया। अभी कुछ कैंसिल हो रहा है बच्चों, क्या कैंसिल हो रहा है, यहां पर देखिए आर ए से आर ए कैंसिल हो गया, जो आर ए यहां पर था वही आर ए यहां पर भी आ गया, कैंसिल। और, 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 और यहां पर क्या आएगा बच्चों, this is V P square by two, V P square by two, और यहां पर ये जो आपके सामने लिखा हुआ है बच्चों, ये जो लिखा हुआ है R A square minus R P square, R A square minus R P square को क्या लिख सकते हो, A square minus B square को लिख सकते हो बच्चों A minus B into A plus B भाई A square minus B square को लिखा A minus B into A plus B और अपॉन में कितना, अपॉन में R A. A square minus B square को A minus B into A plus B upon this और इज इक्वल टू कितना बच्चों, इज इक्वल टू आएगा capital G M S into R A minus R P upon R P, क्योंकि एक R A R A cancel हो चुका, ये आ गया। अब देखिए ये जो R A minus R P है वो कैंसिल हो गया, R A minus R P क्या हो गया बच्चों, कैंसिल हो गया, R A minus R P cancel हो गया। और इस तरीके से बच्चों यदि मैं वी पी स्क्वायर की वैल्यू निकालता हूं या डायरेक्ट स्क्वायर रूट ले लेता हूं, चलिए डायरेक्ट स्क्वायर रूट लेता हूं तो ये ऊपर आ जाएगा बच्चों और, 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 और ये हो जाएगा under the root two, under the root two G M S, और ये आर ए भी इधर आ जाएगा और अपॉन में बच्चों, अपॉन में क्या आएगा, अपॉन में आ जाएगा R P into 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 कितना बच्चों, R A plus R P. Simple mathematical algorithm है, नथिंग एल्स। क्या हो गया बच्चों, ये टू इधर आएगा, ये आर ए भी ऊपर जाएगा और ये डिनोमिनेटर में जाएगा और रूट ले लेंगे, ये आ गया वीपी, ये वीपी आ गया आपके पास में। मतलब पॉइंट पी पर जब प्लेनेट पहुंचा, जब प्लेनेट पॉइंट पी पर पहुंचा तो उस समय उसकी वेलोसिटी क्या है, जैसे मैंने पॉइंट पी की वेलोसिटी निकाली है ऐसे ही मैं चाहता तो पॉइंट ए की वेलोसिटी भी निकाल सकता था, ए की वेलोसिटी लेकर हालांकि मेरा काम हो जाएगा। अब एंगुलर मोमेंटम क्या होगा, एंगुलर मोमेंटम होगा बच्चों एम वी पी आर पी। भाई वो तो हर मोमेंट पे कांस्टेंट है, आप पी पे निकालिए, ए पे निकालिए, बीच में कहीं और निकालिए, हर जगह पर वो एक जैसा ही है। तो मैंने M V P into R P कर दिया, तो ये बच्चों क्या हो गया, एम हो गया। और वीपी की वैल्यू कितनी, वीपी की वैल्यू ऑलरेडी हम लोग लिख चुके हैं, कितनी बच्चों, आ, क्या स्मॉल ये इसके अंदर आ जाएगा, ये लीजिए into R A upon R P into R A plus R P into कितना बच्चों, इंटू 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 हो जाएगा आर पी, ये हो जाएगा भाई एम वी पी, ये रहा वीपी, ये M V P into R P होगा। अब ये आर पी को आप चाहो तो बच्चों रूट के अंदर ले जाओ, जब आप इसे रूट के अंदर ले जाओगे तो ये देखिए एल है और बराबर एम, और अंडर द रूट में कितना आएगा बच्चों, two capital G M S R A, और आर पी को जब रूट के अंदर ले जाएंगे बच्चों तो ये हो जाएगा आर पी का स्क्वायर। भाई आर पी था, जब रूट के अंदर जाएगा तो आर पी का स्क्वायर, और अपॉन में कितना आएगा, अपॉन में आएगा बच्चों R P into R A plus R P. ये कुछ पिक्चर आपके सामने आएगी बच्चों। जब इस आरपी को रूट के अंदर ले जाओगे तो आरपी का स्क्वायर हो जाएगा upon RP into R A plus RP. अब यहाँ पर बच्चों एक आरपी से आरपी क्या हो गया, कैंसिल हो गया, एक आरपी से आरपी कैंसिल हो गया। इस तरीके से एंगुलर मोमेंटम जो आएगा बच्चों वो आएगा एम और under the root two G M S into R A into R P upon कितना बच्चों, R A plus R P. ये मैंने पॉइंट पी के लिए करा बच्चों, हालांकि मैंने ये एंगुलर मोमेंटम पॉइंट पी का निकाला, पर आप किसी भी मोमेंट का निकालिए। हम लोग एक बात तो जानते हैं ना कि जो एंगुलर मोमेंटम है वो थ्रू आउट द जर्नी कांस्टेंट है।
That is constant quantity for the journey. तो इस तरीके से बच्चों हमारे पास में जो आ रहा है वो कुछ इस तरह से आ गया। तो बेसिकली बच्चों मैं आपको बताऊं, ये जो हमने लॉ पढ़ा है ना कि एंगुलर मोमेंटम कांस्टेंट रहता है, वो बाकायदा हमने प्रूव करा कि भैया पहले तो हमने देखा कि टॉर्क जीरो है, और टॉर्क जीरो कर देने के बाद में जो एंगुलर मोमेंटम है साहब वो जीरो है, हम लोगों ने इस तरह से करा। तो ये बात बच्चों केवल यहीं लागू नहीं होगी, ये बात कहीं पर भी लागू हो सकती है। मतलब सॉरी, मैं जो कहना चाह रहा था मैं कुछ गलत शब्दों में बोल गया कि ये जो हमने जो, जब भी कभी केपलर के इस लॉ पर प्रॉब्लम बनती है, एंगुलर मोमेंटम के कंजर्वेशन पे प्रॉब्लम बनती है, तो अमूमन क्या होता है बच्चों, आपको उसमें मोमेंटम को कंजर्व भी करना पड़ेगा और काइनेटिक एनर्जी को भी कंजर्व करना पड़ेगा। मोमेंटम को और काइनेटिक एनर्जी को दोनों को कंजर्व करना पड़ेगा। और उसके बाद में फिर आपको क्या करना होगा बच्चों, जो है दोनों को कंजर्व करने के बाद में फिर आप लोग सम करेंगे, जैसा कि मैंने इस बार किया। मैं एक प्रॉब्लम आपको और कराता हूं, चलिए एक प्रॉब्लम आपको और कराता हूं बच्चों, जिससे आपका जो फंडा है वो और बेहतर हो जाएगा। भाई अभी मैंने ये क्वेश्चन जैसे करा, एंगुलर मोमेंटम को मैंने कंजर्व करने का करा बच्चों। मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ, आपको दे रहा हूँ बच्चों कि एक प्लेनेट है, सपोज कीजिए एक प्लेनेट है जिसका मास है स्मॉल एम, एक प्लेनेट है बच्चों जिसका मास आपको दे रखा है स्मॉल एम, कितना दे रखा है मास उसका आपको स्मॉल एम, सन के अराउंड घूम रहा है, सन का मास कितना बच्चों एम एस, और जिस वो एलिप्स में घूम रहा है, जिस एलिप्स में घूम रहा है बच्चों उसकी सेमी मेजर एक्सिस, उसकी सेमी मेजर एक्सिस जो है बच्चों वो है ए, उसकी सेमी मेजर एक्सिस है ए, और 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 उस एलिप्स की बच्चों जो एक्सेंट्रिसिटी है, उसकी जो एक्सेंट्रिसिटी है बच्चों वो है ई। क्वेश्चन ध्यान समझिएगा बच्चों, आपको क्या बोला है, कोई प्लेनेट है जिसका मास स्मॉल एम है, सन के अराउंड घूम रहा है जिसका मास कैपिटल एम एस है, सेमी मेजर एक्सिस की लेंथ कितनी बच्चों ए है, और उसकी एक्सेंट्रिसिटी है ई। अब यहाँ मेडिकल के स्टूडेंट थोड़ा से पागल हो जाएंगे, भैया ये कि एक्सेंट्रिसिटी क्या बोला है, तो भैया वो मैं बता देता हूँ आपको। पर आपको क्या बताना बच्चों, यहाँ पर आप क्या करेंगे, एक तो प्लैनेट की मिनिमम और मैक्सिमम वेलोसिटी बताइए in terms of these parameters, calculate its minimum and maximum speed, पहली का बात। और दूसरी बात आप ये करिए बच्चों कि प्लैनेट की टोटल एनर्जी निकालिए, प्लैनेट की टोटल एनर्जी निकालिए। तो थोड़ी देर वीडियो को बच्चों पॉज कर दीजिए, थोड़ी देर वीडियो को पॉज कर देने के बाद में आप खुद क्वेश्चन को खुद से ट्राई कीजिए एक बार कि कैसे बन सकता है। मैंने जैसा बताया आपको कि आप एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन और साथ में मैकेनिकल एनर्जी का कंजर्वेशन लगाएंगे। अभी देखिए बच्चों, ये सेमी मेजर एक्सिस क्या होती है, मैं आपको पहले वो बताता हूँ। ये एलिप्स है, ये एलिप्स है और ये एलिप्स का सेंटर ओ, सेंटर को ओ से या सी से रिप्रेजेंट कर लीजिए, जो आपकी मर्जी हो बच्चों उससे रिप्रेजेंट कर लीजिए। तो ये सेंटर है ओ, और ये सन है बच्चों, ये रहा सन, ये रहा सन। और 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 मैं बताता हूं आपको बच्चों, यहां पर एक्चुअली क्या होता है, जो सेमी मेजर एक्सिस होती है, जो मैंने बताया था आपको, जो सबसे बड़ी जो कॉर्ड होती है बच्चों, सबसे बड़ी कॉर्ड को आप क्या बोलते हैं? मेजर एक्सिस। सबसे बड़ी कॉर्ड को हम क्या बोला करते हैं बच्चों? मेजर एक्सिस। और सबसे जो छोटी कॉर्ड होती है उसको हम बोला करते हैं माइनर एक्सिस। जैसे ये ये एलिप्स है, तो अभी ये मेजर एक्सिस है बच्चों, और ये वाली जो कॉर्ड होगी बच्चों ये माइनर एक्सिस कहलाएगी इसकी। इसको हिंदी में बोलते हैं मेजर वाली को दीर्घ अक्ष, दीर्घाक्ष, और जो छोटी वाली होती है बच्चों उसको बोलते हैं लघु अक्ष। तो ये आपके पास में। अब यहां पर मैं आपको थोड़ा सा मैथमेटिकल फंडा और बताता हूं बच्चों। अभी देखिए यहां पर आपको एक दो बातें और समझना पड़ेंगी कि ये आपके पास में एलिप्स है, ये एलिप्स है, ये इसका सेंटर है सी या ओ जिसे आप बोल दीजिए, और ये इसके दो फोकस होते हैं बच्चों, एक S1 और एक S2, एक S2। अब ये जो लेंथ होती है बच्चों ये कहलाएगी सेमी मेजर एक्सिस। पूरी की पूरी कॉर्ड लोगे तो वो मेजर एक्सिस, और सेमी मेजर एक्सिस क्या होती है बच्चों, उसकी आधी। तो यहां से यहां तक की जो डिस्टेंस है वो है ए, और ये जो होगा बच्चों इसके कोऑर्डिनेट होंगे बच्चों ए ई जीरो, इसके कोऑर्डिनेट होंगे बच्चों ए ई जीरो, और इसके कोऑर्डिनेट होंगे माइनस ए ई जीरो। मैंने आपको बताया था ना कि एक्चुअली जो फोकस होता है वो दोनों तरफ इक्वल डिस्टेंस पर होता है। मैं इसको बड़ा करके बनाता हूं, ये लीजिए, ये आपके पास में एलिप्स, क्योंकि जस्ट थोड़ा सा मैथमेटिकल फंडा है, बाकी तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है बच्चों। ये ये सी, अभी दो फोकस है, एक एस टू और एक एस वन। अब ये जो दोनों होते हैं बच्चों, ये जो दोनों फोकस होते हैं वो दोनों सेंटर से सेम डिस्टेंस पर होते हैं। इधर भी डिस्टेंस कितनी ए ई, और इधर भी कितनी बच्चों ए ई। ये लीजिए। तो अभी अगर आप कोऑर्डिनेट सिस्टम के हिसाब से देखें तो ये सेंटर जो होता है बच्चों, इसके कोऑर्डिनेट क्या होते हैं जीरो जीरो, सेंटर के कोऑर्डिनेट जीरो जीरो होते हैं। तो इसके कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे बच्चों ए ई जीरो, ये एक्स एक्सिस है, एक्स एक्सिस पे नेचुरल सी बात है बच्चों वाई कोऑर्डिनेट जीरो होता है, ये तो मेडिकल के स्टूडेंट जानते हैं, और नहीं भी जानते तो मेरे पास उसको भी जानने का तरीका है, आप बेफिक्र रहिए। सभी चीजों का इलाज है बच्चों पर, फिर भी अगर आप समझ सको तो बहुत अच्छी बात है। ये लीजिए, ये आपके पास में आ गया। अब ये माइनस ए जीरो और ये ए जीरो, अब ये इनके कोऑर्डिनेट्स होते हैं, या यूं कह लूं कि जो फोकस होता है बच्चों वो आ, सेंटर से ए ई डिस्टेंस पर होता है, और ए क्या होती है बच्चों वहां पर सेमी मेजर एक्सिस। सबसे बड़ी वाली एक्सिस को बोलते हो मेजर एक्सिस, उसका आधा होता है सेमी मेजर एक्सिस, जिसे जनरली ए से रिप्रेजेंट किया जाता है। और जो माइनर एक्सिस होती है, जो सबसे छोटी कॉर्ड होती है, उसको हम बी से रिप्रेजेंट करते हैं। और वैसे ही अगर उसकी भी अगर हाफ देखेंगे तो ये ये होगी सेमी माइनर एक्सिस, और सेमी माइनर एक्सिस की लेंथ होगी बी। सबसे छोटी कॉर्ड को आप बोलते हैं माइनर एक्सिस, और उसकी लेंथ को हम बोलते हैं टू बी, और उसका हाफ क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। एनीवेज, तो ये हमारे पास में हो गया बच्चों। अब क्या करूंगा मैं, अब मैं आपको बताता हूं बच्चों। ये देखिए, ये ये मिनिमम डिस्टेंस वाली पोजीशन पी, और ये मैक्सिमम डिस्टेंस वाली पोजीशन ए, पेरीहेलियन और एपीहेलियन, आपने देखा बच्चों। अब यदि मैं थोड़ी सी बात करूं बच्चों तो यहाँ पर ये जो मैक्सिमम डिस्टेंस आ रही है, जो मैक्सिमम डिस्टेंस आ रही है बच्चों वो कितनी आएगी? सपोज कीजिए सन दोनों में से किसी एक पर होगा, सन या तो यहां पर होगा या फिर यहां पर होगा। अब मैं इस डायग्राम को वापस से बनाता हूं, ये जस्ट मैंने आपके समझाने के लिए बताया बच्चों, just to explain you people only, मैंने सिर्फ समझाने के लिए आपको बताया। तो ये हमारे पास में आ गया। अब बच्चों ये जरा देखिए, ये सन है, ये सेंटर है और ये सन है बच्चों। यहाँ पर, यहाँ पर क्या आपके पास में सूर्य, और ये डिस्टेंस कितनी है, मैं बार बार सम लिख रहा हूं। अभी ये कितना बच्चों, ये है ए, ये ए ही है, और ये जो पोजीशन है बच्चों ये ए है, और ये जो डिस्टेंस होती है बच्चों, ये डिस्टेंस कितनी होती है, ए होती है, ये डिस्टेंस ए होती है, ऐसे ही यहाँ पर भी ए होती है, और ये पेरिहेलियन। तो अब बच्चों यदि मैं थोड़ा सा इसमें आगे बढ़ूं, अब अगर मैं थोड़ा सा आगे बढ़ूं तो ये जो डिस्टेंस आपको दिखाई दे रही है बच्चों, सपोज कीजिए सन को आपने एस पर मान लिया, सपोज कीजिए सन को आपने एस पर मान लिया, तो यहां पर देखिए ये डिस्टेंस कितनी आएगी। अगर मैं एस पी के बारे में बात करूं तो एस पी वाली जो डिस्टेंस होगी बच्चों वो होगी A minus A, A minus A होगी, क्योंकि यहां से यहां तक की डिस्टेंस है बच्चों ए। यू नोटिस दिस, यहां से यहां तक की डिस्टेंस है ए, और ए में से ए ई डिस्टेंस चली गई, यहां से यहां तक की डिस्टेंस थी ए, उसमें से ए ई डिस्टेंस चली गई, तो बाकी कितनी डिस्टेंस बच गई, ए माइनस ए। और ऐसे ही यहां पर अगर हम देखें बच्चों तो ये डिस्टेंस ए है, तो इस पॉइंट ए की जो डिस्टेंस आएगी बच्चों वो कितनी आएगी, A plus A E, A plus A E आ जाएगी। थोड़ा किसी किसी के जहन में हो सकता है कि लगा हो कि अरे यार कुछ अभी प्रॉपरली नहीं आया है, तो प्रॉपरली नहीं आया तो मैं फिर बोल रहा हूं, देखिए बच्चों ये डिस्टेंस कितनी है ए। अब सपोज कीजिए सन यहां पर है, सन यहां पर है बच्चों, तो डायग्राम में देखिए ना ये डिस्टेंस कितनी है, ए है, तो यहां से यहां तक की डिस्टेंस क्या हो गई भाई, इतनी डिस्टेंस कितनी ए, और ये डिस्टेंस कितनी ए, तो कुल मिलाकर ये डिस्टेंस कितनी हो गई बच्चों, ए प्लस ए हो गई। और, और ये वाली डिस्टेंस अगर मैं देखूं बच्चों तो ये देखिए इतनी डिस्टेंस क्या थी, ए थी, ए थी, उसमें से ये ए ही चली गई, तो बाकी कितनी बच्चों आ गई, ए माइनस ए। अभी तो मेरे ख्याल से बात खोपड़ी में आ गई होगी भैया, मैंने दो तीन बार समझा दिया, थोड़ा सा मैथमेटिक्स का फंडा इसीलिए लग सकता है किसी किसी को कि अरे यार ये क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है, ये किसी किसी के जहन में आ सकता है। चलिए अब मैं इसमें थोड़ा सा बच्चों आगे बढ़ता हूं और मैं आपको बताता हूं बच्चों, सबसे पहली बात, जितना एंगुलर मोमेंटम ए पर है उतना ही पी पर है। What is the angular momentum at point A is the angular momentum at point P. अब ए पर क्या होगा बच्चों, ए पर होगा M V A R A, और पी पर क्या होगा, M V P R P. भाई ए पर एंगुलर मोमेंटम होगा एम वी आर ए और पी पर होगा M V P R P होगा। एंगुलर मोमेंटम कंजर्व्ड है, कंजर्व्ड है, तो ये लीजिए साहब आपने कैंसिल कर दिया, और वी ए और ये जो आर ए की डिस्टेंस है बच्चों वो आप देखिए कितनी है, ए प्लस ए, और ये जो आ रही है बच्चों ये कितनी है, ए माइनस ए।
भाई ये वाली जो डिस्टेंस आपको यहाँ से यहाँ तक के दिखाई दे रही है वो कितनी दिखाई दे रही है, ए प्लस ए, और, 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 और ये वाली जो डिस्टेंस आपको दिखाई दे रही है वो ए माइनस ए। अच्छा, अब ए कॉमन निकाल के दोनों बाजू कैंसिल, ए दोनों बाजू कॉमन निकाल के कैंसिल हो जाएगा, तो V A into one plus E बराबर क्या बच्चों, V P into one minus E. V A into one plus E बराबर V P into one minus E. ये पिक्चर क्लियर हुई आपको। अब यहाँ से बच्चों मैं अगर वी पी की वैल्यू निकालूं तो वी पी की वैल्यू क्या आएगी, वी पी की वैल्यू आ जाएगी बच्चों, या फिर वी ए की वैल्यू निकालता हूं, चलिए वी ए की वैल्यू, वी ए की वैल्यू क्या आएगी, वी ए की वैल्यू आ जाएगी बच्चों V P into one minus E upon one plus E. E यहाँ पर क्या होती है बच्चों, ये उसकी एक्सेंट्रिसिटी यानी कि उसकी उत्केंद्रता कहलाती है, उसकी एक्सेंट्रिसिटी कहलाती है बच्चों। तो ये आपके पास में आ गया दोनों में रिलेशन। भाई आपने बेसिकली मैं फिर बोल रहा हूँ, छोटी सी बात है बच्चों, थोड़ी सी मैथमेटिकल ज्योमेट्री है। ये डिस्टेंस ए ई है, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस ए है, तो उसमें से ए ई चला गया, बाकी बचा ये, ऐसे ही ये ए ई है तो उसमें से ए में से ये डिस्टेंस चली गई, तो बाकी बची बच्चों ए माइनस ए ई। दोनों पर आपने एंगुलर मोमेंटम कांस्टेंट कर दिया बच्चों, जितना यहाँ पर था उतना यहाँ पर था, दोनों को कंजर्व करा, इस तरीके से ये कैंसिल होकर ए कॉमन निकाल के कैंसिल हो गया। ये आपके पास में ए और पी पर पॉइंट की वेलोसिटी, जो वेलोसिटीज आ रही हैं उन दोनों में रिलेशन आ गया। फिर वही घिसा पिटा सा काम करेंगे भाई, आप क्या करेंगे, एनर्जी कंजर्व करेंगे, जितनी ए पर है उतनी ही पी पर है। ये लीजिए ए पर और पी पर, आपने ए पर और पी पर कर दिया। अब आप क्या करेंगे बच्चों, आप ए पर काइनेटिक एनर्जी कितनी, ए पर काइनेटिक एनर्जी होगी half M V A square, और ए पर पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी minus G M S into M, और ये जो डिस्टेंस है बच्चों वो कितनी है, डिस्टेंस जो है वो ए प्लस ए ही है, और ए प्लस ए ई को आप ए कॉमन निकाल दीजिए, ये आ जाएगा। और पी पर यदि बच्चों हम देखें तो half M V P square, half M V P square और माइनस बच्चों G M S into small M upon कितना बच्चों A into one minus E. ये कुछ हमारे सामने आ जाएगा बच्चों। हमने क्या करा, ये डिस्टेंस अगर देखें तो इसमें से ए कॉमन निकालेंगे तो ये आएगी और वहां पर ये आएगी, वैसा का वैसा ही क्वेश्चन चल रहा है बच्चों। और फिर अगली स्टेप में क्या होगा, अगली स्टेप में बच्चों यहाँ पर पहली बात तो ये स्मॉल एम जो है दोनों बाजू कैंसिल हो गया और ये आ गया बच्चों V A square by two, V A square by two minus G M S upon A into one plus E बराबर वी पी। वी पी की वैल्यू कितनी, आ, अच्छा वी ए की वैल्यू निकाली ना मैंने, एक सेकेंड, मैंने यहाँ से वी ए की वैल्यू निकाली, वी ए की वैल्यू कितनी आई है, वी ए की वैल्यू आई है बच्चों, पहली बात तो ये वन बाय टू और वी ए ये आ रहा है in terms of V P, इसका स्क्वायर कर दीजिए, इसका स्क्वायर करेंगे बच्चों वी पी स्क्वायर इंटू फिर वन माइनस ई का स्क्वायर अपॉन वन प्लस ई का square minus G M S into A one plus E बराबर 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 कितना बच्चों, V P square by two, V P square by two minus capital G M S into A, ये कुछ आ गया बच्चों, ये माइनस साइन भी आएगा यहाँ पर। सिंपल सी बात थी, मैंने क्या करा बच्चों, वी ए की जगह रखा V P one minus E upon one plus E, और उसका स्क्वायर करना था इसलिए उसका स्क्वायर कर दिया, ये हो गया। अब क्या करता हूं बच्चों, मैं एक काम करता हूं, मैं इसमें से इसको इधर ले आता हूं। जब इसको यहां पे ले आऊंगा और V P square by two common निकाल देता हूं, एक ही स्टेप में, एक ही स्टेप में मैं कॉमन निकाल देता हूं बच्चों। मैंने क्या कर दिया, ये V P square by two इधर भी है, V P square by two इधर भी है, इसको कॉमन इधर कर दिया। और फिर यहाँ पर क्या आएगा बच्चों, यहाँ पर आएगा वन माइनस ई का whole square upon one plus E का होल स्क्वायर और माइनस वन, माइनस वन क्यों भाई, ये V P square by two पूरा कॉमन आ जाएगा तो बचेगा वन, जो कि एल एच एस पर हो गया माइनस, और ये बच्चों जैसा था वैसा का वैसा लिखा, is equal to, is equal to बच्चों G M S, G M S. और एक काम कीजिए, अब इसको आर एच एस पर ले जाएंगे, आर एच एस पर ले जाने पर जी एम एस दोनों में है, ए दोनों में है, कॉमन निकाल दीजिए और बचेगा कितना बच्चों, इसको उधर लेगा तो ये हो गया प्लस वन प्लस ई और माइनस वन माइनस ई। ये कुछ आपके सामने आ गया बच्चों, ये कुछ हमारे सामने आ गया, बड़ा सिंपल सा मैथमेटिक्स है अब तो बच्चों। अब देखिए फटाफट हम जरा थोड़ा तेजी से कर लें, V P square by two और ये क्या होगा, यहाँ पर एलसीएम लीजिए, वन प्लस ई के स्क्वायर का यहाँ वन में मल्टीप्लाई कीजिए, तो पहली बात तो ये one plus E square minus two E, ये one plus E square minus two E, और ये इसका मल्टीप्लाई करूंगा तो one minus E square minus two E. भाई आपने इसका स्क्वायर किया तो ये आ गया, और इसका स्क्वायर किया तो ये आ गया, और अपॉन में कितना बच्चों, अपॉन में वन प्लस ई का होल स्क्वायर ये आया, इनटू में और इक्वल टू में कितना बच्चों, इक्वल टू में G M S upon A, और यहाँ पर बच्चों वन माइनस ई, एलसीएम लेंगे, एलसीएम लेंगे, वन माइनस ई का मल्टीप्लाई यहाँ पर, वन प्लस ई का मल्टीप्लाई यहाँ पर, और वन प्लस ई का मल्टीप्लाई करेंगे, आगे माइनस है बच्चों तो ये आ जाएगा, और डिनोमिनेटर में बच्चों one minus E into one plus E, ये लीजिए हमने G M S upon A रखा, वन माइनस ई का वन में मल्टीप्लाई ये आया, वन प्लस ई का वन में मल्टीप्लाई करा ये आया, और अपॉन में ये आ गया। अभी क्या हो रहा है बच्चों, यहाँ पर क्या कैंसिल हो रहा है, वन से वन कैंसिल, ई स्क्वायर से ई स्क्वायर कैंसिल, दोनों कैंसिल हो गए। और, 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 और एक काम करिए, वन से वन हो गया, ई स्क्वायर से ई स्क्वायर हो गया, इधर भी राइट हैंड साइड पर भी देखा जाए तो बच्चों वन से वन कैंसिल हो रहा है। और एक और बात, डिनोमिनेटर में यहाँ पर वन प्लस ई का स्क्वायर है और यहाँ पर one minus E into one plus E है, तो वन प्लस ई से वन प्लस ई क्या हो गया बच्चों, कैंसिल हो गया, वन प्लस ई से वन प्लस ई कैंसिल हो गया। अब इक्वल्स टू में बच्चों V P square by two into कितना बच रहा है यहाँ पर, minus two minus two E minus four E minus four E, और ये बचा वन प्लस ई, और इक्वल टू में कितना बच्चों, G M S upon A, और इनटू में कितना बच्चों, minus two E upon one minus E.
ये माइनस ई माइनस ई हो जाएगा minus two E upon one minus E, ये हो जाएगा। अभी कुछ कैंसिल हो रहा है, क्या कैंसिल हो रहा है बच्चों? यहाँ पर कैंसिल हो रहा है क्या क्या क्या? ऑफ कोर्स ये माइनस टू ई से ये टू टाइम्स जाएगा। पहली बात तो ये टू से four E minus two E हो गया, ये आप टू से माइनस फोर ई को जाएंगे तो माइनस टू ई और माइनस टू ई से माइनस टू ई कैंसिल, ये कैंसिल हो गया। और जब ये कैंसिल हो गया बच्चों तो क्या आएगा, इससे वीपी स्क्वायर की वैल्यू, अगर मैं वीपी की वैल्यू निकालता हूं तो वीपी की वैल्यू आएगी बच्चों under the root of G M S upon A into बच्चों one plus E upon one minus E. मेरे ख्याल से तो बच्चों मैंने कहीं कोई गलती वगैरह मिस्टेक वगैरह नहीं करी, अगर कहीं हो भी जाए बच्चों तो मुझे क्षमा कीजिएगा। मैं मैथमेटिकली कभी-कभी मुझसे गलतियां हो जाती हैं, कुछ काटा पीटी में इधर उधर ऊपर नीचे हो जाए, बट प्रोबेबली, फंडामेंटली अपन बिल्कुल सही बात कर रहे हैं कि भैया हमने एनर्जी को कंजर्व करना है, मोमेंटम को कंजर्व करना है। तो ये वीपी आ गया। अब आपको क्या करना है बच्चों, वीपी आ गया, जिस तरह से आपके पास वीपी आया ऐसे ही आप वीए निकाल सकते हो। भाई ये जो वीपी की वैल्यू आई आप उसे यहां रख दो, आप उसे यहां रख दो, वीपी की वैल्यू को अगर यहां रखोगे और सॉल्व करो, आराम से इत्मीनान से सॉल्व करो, जब आराम से इत्मीनान से सॉल्व किया जाएगा तो आप क्या पाएंगे मालूम है, आप पाएंगे वीए की वैल्यू, वीपी की वैल्यू को यहां सब्स्टिट्यूट करो और सॉल्व करके देखो बच्चों, आप देखेंगे वो आएगा G M S upon A into, into आएगा बच्चों कितना, one minus E upon one plus E, ये आ जाएगा। When you feed this value here then you will be getting that quantity. तो इस तरीके से बच्चों आपके पास में वी आ गया, अब वीपी आ गया, वीए आ गया। अब क्या करना है अपने को, अब अपने को करना क्या है बच्चों, हमने एनर्जी निकालनी है, हमने एनर्जी निकालनी है। बेसिकली बच्चों बस इतना ध्यान रखिए कि सबसे बड़ी कॉर्ड को बोलते हो मेजर एक्सिस, उसका हाफ होता है सेमी मेजर एक्सिस, जो कि यहां से यहां तक की डिस्टेंस होगी। दोनों फोकाई उससे ए ही डिस्टेंस पर होते हैं। अगर आपको कोऑर्डिनेट नहीं भी मालूम हो तो भी ये देखिए कि ये ए ही है, ये ए ही है, ये भी ए ही है। अब सन मान लीजिए यहां पर है तो ये डिस्टेंस ए ही और ये डिस्टेंस ए, तो कुल मिलाकर यहां से यहां तक की डिस्टेंस होगी ये, और ऐसे यहां से यहां तक की डिस्टेंस होगी ये, जिनमें से ए कॉमन निकाल के, आ, आप ए कॉमन निकाल के वन प्लस ई और, आ, ए कॉमन निकाल के वन माइनस ई कर सकते हैं बच्चों, जो कि मैंने यहां पर लिखा था, लिखा था मैंने। तो अभी तो ये आपके पास में आ गया। अब आपको निकालनी है एनर्जी। अब एनर्जी आप कहीं पर भी निकालिए, throughout the journey energy will remain constant. आप पी पर निकालिए, ए पर निकालिए, हर जगह पर एनर्जी कांस्टेंट रहेगी। तो बच्चों मैं ए पर, मैंने, मैं पी पर निकाल लेता हूं, मैं पी पर निकालता हूं तो, अ, के पी प्लस यू पी, आपकी मर्जी हो तो आप ए पर भी निकाल सकते हैं। मैंने पी पर निकाली। अभी पी पर क्या होगी बच्चों, half M V P square minus capital G M S small M into कितना बच्चों, आप पी के टाइम पर जो डिस्टेंस थी वो वन माइनस ई थी ना, आ, ये देखिए भाई आप कहीं पर भी निकाल दीजिए, आइदर पी पर और ए पर, ये आ गया आपके पास।
ये पी पर आ गया या ए पर आ गया, ये आ गया बच्चों। अब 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 क्या करते हैं यहाँ पर, हम यहाँ पर बच्चों half M V P square, half M V P square, और वीपी की वैल्यू कितनी है, अभी वीपी की वैल्यू देखिए, इसका स्क्वायर करना पड़ेगा, हाँ इसका स्क्वायर करना है, तो स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा बच्चों, इसका स्क्वायर करेंगे तो रूट हट जाएगा, ये हो जाएगा G M S upon A, और स्क्वायर कर देंगे बच्चों तो रूट हट चुका है, तो ये आ गया, ये कुछ आया। और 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 ये मैं मिटारे देता हूं बच्चों, ये मैं मिटारे दे रहा हूं, चलिए मैं यहां पर इससे साफ कर दूं, थोड़ी सी जगह बच जाएगी, है ना भैया। अब अब यहां पर कितना, minus G M S into small M into A one minus E. भाई आपने क्या करा, half M V P square करा, हाफ एम वीपी स्क्वायर और वीपी स्क्वायर की वैल्यू कितनी, रूट हट जाएगा, capital G capital M S upon A into one plus E upon one minus E, ये हो गया, और यहां पर ये हो गया। अब इन दोनों में से क्या कॉमन आ रहा है बच्चों, इन दोनों में से कुछ कॉमन आ रहा है, इन दोनों में से जो कॉमन आ रहा है बच्चों वो आ रहा है, आ, क्या क्वांटिटी आ रही है भाई, जी एम एस अब एम दोनों में है, है ना। तो मैंने एक काम करता हूँ, G M S small M upon A दोनों में से कॉमन निकाला, ना केवल ए बल्कि साथ में क्या वन माइनस ई, ये पूरा एक्सप्रेशन दोनों में आ रहा है, आ रहा है, कैसे आ रहा है, स्मॉल एम दोनों में है, जी दोनों में है, एम एस दोनों में है। देखिए भैया कैपिटल जी दोनों में था, एम एस दोनों में था और स्मॉल एम भी दोनों में था, और ए भी दोनों में था और वन माइनस ई भी दोनों में था। अब जब मैं ये कर लेता हूं बच्चों तो ये क्या बचेगा, one plus E upon two, one plus E upon two, one plus E upon two, और यहां से तो पूरी की पूरी क्वांटिटी आप कॉमन निकाल चुके हैं, इसलिए कुछ ऐसा आ जाएगा। भाई थोड़ा सा लंबा सवाल तो है लेकिन करना तो पड़ेगा। अब ओखली में मुंह दे ही दिया हमने, तो भैया G M S small M दोनों में था, ए दोनों में था, ये दोनों में था। और मैं देखिए एक एक स्टेप करने में थोड़ा ज़्यादा विश्वास रखता हूँ ताकि सभी जो बंधु भगिनी हैं भैया सभी को अच्छे से समझ में आ जाए तो बढ़िया रहेगा, तभी मतलब है, अदरवाइज तो क्या है फिर ऐसे सुपरफिशियली समझाना हो तो फिर तो खटाखट समझाया जा सकता है। अब ये क्या होगा बच्चों, ये आएगा कितना, ये आएगा बच्चों G capital M S small M और upon A into one minus E है। और एलसीएम लिया बच्चों मैंने, तो एलसीएम लूंगा तो वन प्लस ई माइनस कितना आएगा बच्चों, टू आएगा, माइनस कितना आ जाएगा, ये टू हो जाएगा। क्यों, ये टू का मल्टीप्लाई यहां पर हो गया और अपॉन में टू। अब ये लीजिए साहब, अच्छी बात। अब ये क्या होगा बच्चों, ये G M S small M upon A one minus E, और ये क्या आ गया बच्चों, ये वन प्लस ई में से टू जाएगा तो बचेगा E minus one, one plus E में से टू जाएगा तो ई माइनस वन बचेगा और अपॉन में टू आ जाएगा।
अपॉन में टू आ जाएगा। अब, अब और क्या कर सकते हैं बच्चों, अब ये तो हो गया आपके पास में G M S small M upon A into one minus E upon ये। अब ये वन माइनस ई से E minus one minus one times जाएगा, जितना ये उतना ये, बस दोनों एक दूसरे के नेगेटिव हैं, इसलिए कुल मिलाकर जो मैकेनिकल एनर्जी आएगी बच्चों वो आएगी minus G M S small M upon two A. ये कुल मिलाकर मैकेनिकल एनर्जी आएगी बच्चों। और यहाँ पर आप एक बात देखिए कि हमने भाई इससे इसको कैंसिल करा, माइनस वन टाइम्स गया। यहां पर यदि हम बात देखें बच्चों तो हम एक बात पाते हैं कि यहां जितने भी टर्म्स आ रहे हैं वो सब कांस्टेंट है। कैपिटल जी कांस्टेंट है, एम एस प्लेनेट का मास कांस्टेंट है, स्मॉल एम, आ, सॉरी सन का मास कांस्टेंट है, प्लेनेट का मास कांस्टेंट है, टू कांस्टेंट है, और ए बच्चों जो उसकी मेजर एक्सिस है वो भी कांस्टेंट है। तो ये जितने भी टर्म्स थे बच्चों वो सब कांस्टेंट थे, इसलिए कुल मिलाकर आप यहां से भी समझ सकते हैं कि जो एनर्जी है बच्चों वो कांस्टेंट है। Mechanical energy of the planet when it is revolving around sun would remain absolutely constant quantity, and that could be understood even singly simply by the thing that, uh, it is under the force of gravitation, which is always of conservative nature, and whenever a body is being acted, uh, is having, is experiencing the conservative force, its mechanical energy remains conserved. तो ये है बच्चों, अ, हमेशा इसी तरह से काम करा जाएगा। अच्छा चलिए इसमें एक और काम करें, अगर हम मान लीजिए कि जो मिनिमम डिस्टेंस वाली पोजीशन थी बच्चों, कौन सी वाली पोजीशन, मिनिमम, अ, डिस्टेंस वाली जो, अ, थी, उस समय आपसे पूछ लें कि साहब बताइए रेडियस ऑफ कर्व्ड पाथ, क्या पूछ लें बच्चों, अ, when planet crosses the, uh, least, uh, distance position that is perihelion, perihelion को जब वो क्रॉस करती है तब उस समय रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होगी पाथ की, वो आपको कैलकुलेट करनी है। थोड़ी देर वीडियो को पॉज करिए, करिए। देखिए भैया क्वेश्चन थोड़ा सा मैंने ट्विस्ट कर दिया हल्का सा। ये आपके पास में प्लैनेट है, ये प्लैनेट है बच्चों। अभी ये, आ, जो है, आ, आपके पास में ये मिनिमम डिस्टेंस है, मिनिमम डिस्टेंस है। एक्चुअली ये जो डिस्टेंस आ रही है बच्चों इस समय रेडियस ऑफ कर्वेचर आपको बतानी है। रेडियस ऑफ कर्वेचर मतलब मेरे ख्याल से आप समझे होंगे बच्चों, ये जो रेडियस है भाई, अगर मान लीजिए अगर वो जो ये वाली जो पोजीशन थी अगर इसे एक सर्कल का भाग माना जाए तो वो क्या होगा, तो वो कैसे निकालेंगे आप भाई, इस जगह पर जो होगा उसे घूमने के लिए सपोज कीजिए कि वहां पर आ, जो रेडियस ऑफ ट्रेजेक्टरी है या रेडियस ऑफ जो सर्कुलर पाथ बन रहा है उसकी रेडियस मैंने स्मॉल are मान ली, तो उसे घूमने के लिए जो सेंट्रीपिटल फोर्स चाहिए होगा वो सेंट्रीपिटल फोर्स उसको कहां से मिलेगा बच्चों, वो सेंट्रीपिटल फोर्स मिलेगा उसको उन दोनों के बीच, आ, ग्रेविटेशनल फोर्स से। क्वेश्चन मेरा, मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा कि when this planet crosses perihelion और the least distance position then what is the radius of the curved path. वो जो कर्व्ड पाथ है बच्चों उसकी रेडियस क्या होगी। तो बच्चों जब वो लीस्ट डिस्टेंस वाले पाथ को पार्टिकल को पास करता है तो उसे घूमने के लिए जो सेंट्रीपिटल फोर्स चाहिए होता है जो कि M V square by R होता है, M V square by R होता है, that would be provided by the, uh, gravitation force between them. So G M one M two upon R square ये आएगा।
और ये बच्चों क्या होगी, ये जो सर्कल बन रहा है, ये जो सर्कल बन रहा है, इस सर्कल की रेडियस होगी। और ये आरपी तो क्या उस समय उन दोनों के बीच की, सन, सन और प्लेनेट के बीच की डिस्टेंस ये होगी। सो ये बच्चों स्मॉल एम क्या हो गया यहाँ पे कैंसिल हो गया। और फिर यहाँ से क्या कर लेंगे आप, आपको स्मॉल, आपको क्या निकालना है, आपको निकालना है बच्चों स्मॉल आर। तो स्मॉल आर कैसे निकलेगा, स्मॉल आर हो जाएगा बच्चों कितना, R P square into V P square upon G M S. R P square V P square upon G M S. देखिए स्मॉल आर यहाँ चला गया, ये न्यूमरेटर में आ गया। तो इस तरीके से आपका काम हो गया। अब स्मॉल आर की वैल्यू ये किसके बराबर बच्चों, R P square upon capital G M S into V P square. और वीपी स्क्वायर की वैल्यू कितनी होगी, वीपी स्क्वायर की वैल्यू यदि आप देखें बच्चों तो यहां से कितनी होगी, G M S upon A into one plus E upon one minus E. भाई क्या हुआ यहां पर, ये R P square, R P square upon G M S आया। और वीपी स्क्वायर की वैल्यू कितनी थी बच्चों, वीपी स्क्वायर की वैल्यू कितनी थी, G M S upon A into one plus E upon one minus E. अभी कुछ कैंसिल हो रहा है, कुछ कैंसिल हो रहा है, ये दोनों आपस में क्या हो गए बच्चों, ये दोनों आपस में कैंसिल हो गए, ये दोनों आपस में कैंसिल हो गए। और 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 आरपी की वैल्यू कितनी है बच्चों, आरपी की वैल्यू भी हम यहाँ पर रख ही देते हैं ना, काम करते हैं। आरपी की वैल्यू कितनी है, आरपी की वैल्यू थी बच्चों कितनी, ए इंटू वन माइनस ई, और उसका स्क्वायर भी करना है तो ये स्क्वायर भी कर देंगे, ये लीजिए ये आ गया। अब यहां से बच्चों स्मॉल आर की वैल्यू किसके बराबर आएगी, स्मॉल आर की वैल्यू यदि आप निकालेंगे तो वो क्या आएगी, स्मॉल आर की वैल्यू बच्चों, अच्छा यहां पर ये A square one minus E का स्क्वायर, वन माइनस ई से एक वन माइनस ई कैंसिल हो जाएगा, एक स्मॉल ए से स्मॉल ए कैंसिल हो जाएगा, और इस तरीके से बच्चों ये आएगा A into one minus E upon one plus E. और इसको सॉल्व कर लेंगे बच्चों तो आप ये आ जाएगा A into one minus E square. So this is the radius of the path, curved path. ये जो कर्व्ड पाथ बनेगा ना, मतलब अगर ये जो ये जो छोटी सी आर्क बन रही है, जो छोटी सी आर्क बन रही है, इससे एक सर्कल का पार्ट अगर मैं मानूं तो उस सर्कल की रेडियस क्या आएगी, दैट इज दिस. होप मैंने सारा कैलकुलेशन सही करा बच्चों। देखिए उसे घूमने के लिए जो सेंट्रीपिटल फोर्स चाहिए वो दोनों के बीच में ग्रेविटेशन फोर्स से मिलेगा, तो वो होगा बच्चों M V square by R equals to G M one M two upon R square. और फिर यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो स्मॉल आर की वैल्यू ये आ जाएगी, आर पी की वैल्यू आपने A into one minus E थी, स्क्वायर कर दिया, वी पी की वैल्यू आपने वो लिखी है, ये भी कुछ कैंसिल हो रहा है, वन माइनस ई से वन माइनस ई, ए से ए कैंसिल होकर ये मेरे पास आ गया। जैसे मैंने पेरीहेलियन पे निकाला ऐसे ही आप एपीहेलियन पे निकाल सकते हैं। पेरीहेलियन पे जो आपने निकाला वैसे ही एपीहेलियन पे निकाल सकते हो। और मेरे ख्याल से दोनों का आंसर सेम आना चाहिए, एक बार वेरीफाई आप कर लीजिएगा।
तो बच्चों ये अभी हम लोगों ने जो बात करी है कि जब प्लैनेट सन के अराउंड घूमता है, जब प्लैनेट सन के अराउंड घूमता है बच्चों, तो उसका जो एंगुलर मोमेंटम है, उसका जो एंगुलर मोमेंटम है बच्चों वो कांस्टेंट रहता है, वो कांस्टेंट रहता है। एक छोटी सी बात मैं आपको इसमें और बताता हूं। देखिए जो पेरीहिलियन की जो पोजीशन थी बच्चों, पेरीहिलियन की जो पोजीशन थी वो क्या थी, A into one minus E, और एपीहिलियन की पोजीशन क्या थी बच्चों, A into one plus E. इन दोनों का अगर आप सम करके देखेंगे ना बच्चों, इन दोनों का सम करेंगे तो आप दोनों का सम करके देखिए that would be equal to two A. Perihelion और एपीहिलियन दोनों की पोजीशन का सम आप निकालिए, दोनों की सम करिए आप, टू ए आएगा। और आना भी चाहिए, क्यों आना चाहिए, क्योंकि देखिए ये एलिप्स है, ये एलिप्स है, ये आपके पास में सन, और ये डिस्टेंस कितनी होती है आर पी, और ये डिस्टेंस कितनी होती है आर ए, और ये जो डिस्टेंस होती है बच्चों वो किसके बराबर होती है, टू ए के बराबर होती है। भाई आप अब पूरी जो मेजर एक्सिस होती है उसकी लेंथ को आप टू ए लिखते हैं, उसका हाफ सेमी मेजर एक्सिस होता है, लेकिन पूरी मेजर एक्सिस को आप टू ए लिखते हैं। देखिए R P plus R A दोनों को जोड़कर देखिए बकायदा ये आ रहा है, तो ज्योमेट्रिकली वेरीफाई हो रहा है, जस्ट नॉलेज के लिए मैंने बताया। अब बच्चों यहाँ पर हम देखें, चलिए हमने यहाँ पर जो बात करी बच्चों की एंगुलर मोमेंटम कंजर्व होता है, इसके ऊपर बहुत तरह की प्रॉब्लम बनाई जा सकती है। मैंने बहुत सिंपल सिंपल लेवल की प्रॉब्लम्स आपको कराई हैं। अब बच्चों जरा देखिए, ये प्लैनेट है, ये प्लैनेट है जो सन के अराउंड घूम रहा है। ये बच्चों सन है, ये सन है, सूर्य है, ये सन है बच्चों। और सपोज कीजिए कि अभी प्लैनेट सपोज कीजिए किसी पॉइंट, अ, पी वन पर था, कहाँ पर था बच्चों, पॉइंट पी वन पर था, और उसकी ये जो डिस्टेंस है बच्चों वो आर वेक्टर है। सपोज कीजिए पहले प्लैनेट बच्चों किसी पॉइंट पी वन पर था और उसकी पोजीशन क्या थी, आर वन वेक्टर। अब प्लैनेट चलते चलते बच्चों कहीं यहाँ पर आ गया, अब प्लैनेट चलते चलते बच्चों कहीं यहाँ पर आ गया, और उसकी जो डिस्टेंस है बच्चों वो हो गई R vector plus delta R vector, R vector plus delta R vector. भाई डिस्टेंस तो लगातार चेंज हो रही है ना। प्लैनेट सपोज कीजिए इस डायरेक्शन में घूम रहा है और उसकी पोजीशन यहाँ पर थी आर वेक्टर और ये हो गई R vector plus delta R vector. तो नेचुरल सी बात है बच्चों, ये जो पोजीशन इतना ये जो वेक्टर आएगा पी वन पी टू वाला वेक्टर आएगा वो क्या आएगा बच्चों, वो आएगा डेल्टा आर वेक्टर। वो क्या आएगा, डेल्टा आर वेक्टर। क्यों, ये वेक्टर प्लस ये वेक्टर बराबर ये वेक्टर होगा। From the law of addition of vectors, from the law of addition of vectors, from the law of addition of vectors क्या आएगा बच्चों, ये होगा R vector plus delta R vector बराबर आर वेक्टर प्लस डेल्टा आर हो जाएगा। R vector plus delta R vector बराबर क्या बच्चों, आर प्लस डेल्टा आर। इस तरह से हो गया बच्चों। अब अब यदि हम यहाँ पर ये एस है बच्चों, ये पी वन है, ये पी टू है, अगर मैं इसका एरिया निकालूं, किसका एरिया निकालूं बच्चों, एरिया निकालूं मैं ट्रायंगल का एस पी वन पी टू। यदि मैं एरिया निकालता हूं बच्चों एस पी वन पी टू, अगर मैं ये एरिया निकालता हूं तो ये एरिया किसके बराबर होगा भाई, ट्रायंगल का एरिया क्या होता है, half perpendicular, half perpendicular into base, भाई यही होगा ना, इसका अगर मैं एरिया निकालता हूं तो वो क्या होगा, हाफ परपेंडिकुलर इनटू बेस। भाई ट्रायंगल का एरिया क्या होता है, ये आर और ये डेल्टा, तो ये ट्रायंगल का एरिया हो गया बच्चों। और यहां पर यदि मैं इस एरिया को, ये जो एरिया आपके सामने आ रहा है, कौन सा area, S P one P two का जो एरिया आ रहा है, उससे हम डेल्टा पी, सॉरी, उससे हम डेल्टा ए लिख देते हैं। उससे हम क्या लिख देते हैं बच्चों, डेल्टा ए। तो डेल्टा ए बराबर क्या हो जाएगा, डेल्टा ए बराबर हो जाएगा बच्चों one by two R vector. और प्लैनेट यहां से यहां तक आया और सपोज कीजिए उसकी वेलोसिटी v थी, कितनी वेलोसिटी थी बच्चों, v velocity थी, तो r vector cross v vector, r vector cross v vector होगा। और इसको हम v delta t लिख सकते हैं। भाई डिस्टेंस इक्वल्स टू क्या होता है, डिस्टेंस इज इक्वल्स टू होता है speed into time. Distance is equals to क्या होता है बच्चों, स्पीड इनटू टाइम। देखिए मैं ये एरिया निकाल रहा हूं, एरिया क्या होगा बच्चों, ये एस है, ये P1 है, ये P2 है, तो ये जो एरिया होगा बच्चों ये होगा half perpendicular, perpendicular into base, ये हो जाएगा बच्चों हाफ परपेंडिकुलर इनटू बेस। तो ये आर वेक्टर, ये है डेल्टा आर वेक्टर, तो एरिया हो गया बच्चों ये। और डेल्टा आर बराबर क्या लिख सकता हूं, डेल्टा आर बराबर लिख सकता हूं बच्चों velocity into time, delta R बराबर लिख सकता हूं वेलोसिटी इनटू टाइम, लिख सकते हैं। अब बच्चों यहां से यदि मैं इस डेल्टा टी को डिनोमिनेटर में ले आऊं, इस डेल्टा टी को बच्चों मैं डिनोमिनेटर में लेकर आ जाऊं, ये लीजिए डेल्टा टी को मैं डिनोमिनेटर में ले आता हूं, तो ये हो जाएगा one by two R vector cross V vector, R vector cross V vector हो जाएगा, ये लीजिए। और, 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 और ये जो आपके पास में जो आ रहा है बच्चों R vector cross V vector जो आ रहा है, इसमें मैं एक काम करता हूं, नेक्स्ट स्टेप में मैं इसमें जो है साहब एम से डिवाइड करता हूं और एम ही से मैं मल्टीप्लाई कर देता हूं। मैं एम से डिवाइड करता हूं और एम से मल्टीप्लाई करता हूं। जब मैं एम से डिवाइड करूंगा तो लाजमी बच्चों मैं एम से मल्टीप्लाई करूंगा। ये लीजिए मैंने एम से डिवाइड कर दिया और एम से मल्टीप्लाई कर दिया। अब, अब क्या होगा बच्चों, ये लीजिए मैंने एम से डिवाइड किया और एम से मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये आपके पास में आ गया delta A upon delta T. ये क्या आ गया बच्चों, ये delta A upon delta T आ गया। और इज इक्वल्स टू कितना आएगा बच्चों, इज इक्वल्स टू आएगा one by two M, one by two M. और ये क्या होगा बच्चों, ये होगा R vector, R vector cross P vector. ये आर वेक्टर है क्रॉस पी वेक्टर है। भाई मास इंटू वेलोसिटी क्या होता है, मास इंटू वेलोसिटी होता है मोमेंटम, मोमेंटम होता है। तो ये आ गया बच्चों। और इस तरीके से जरा गौर कीजिए, ये delta A upon delta T बराबर क्या आ रहा है बच्चों, अब वन बाय टू एम। और ये लीनियर मोमेंटम है, P stands for linear momentum, और ये R vector, R vector cross P vector जो होता है बच्चों लीनियर मोमेंटम का लीनियर मोमेंटम का मोमेंट होगा, और उसी को आप बोला करते हैं बच्चों एंगुलर मोमेंटम।
उसी को आप बोला करते हैं क्या बच्चों, एंगुलर मोमेंटम, कोणीय संवेग। तो ये एंगुलर मोमेंटम आ गया, ये मास आ गया। अब देखिए अभी हम लोगों ने जो पढ़ा बच्चों की जब प्लेनेट सन के अराउंड घूमता है, प्लेनेट सन के अराउंड घूमता है तो उसका एंगुलर मोमेंटम कांस्टेंट रहता है। जब प्लेनेट सन के अराउंड घूमता है बच्चों तो उसका एंगुलर मोमेंटम जो है वो कांस्टेंट रहता है और मास तो वैसे भी कांस्टेंट है। मतलब कुल मिलाकर यदि देखा जाए बच्चों तो ये जो रहेगा this would remain a constant quantity. Right hand side पर जो आपके पास में आ रहा है बच्चों that is a constant quantity, and if it is a constant quantity what does it mean? इसका मतलब क्या है, देखिए delta A delta T time में प्लेनेट ने जितना एरिया ट्रेवल किया, डेल्टा टी टाइम में प्लेनेट ने जितना एरिया ट्रेवल करा वो, सो ये जो आएगा बच्चों डेल्टा टी टाइम में कोई बॉडी कितना डिस्प्लेसमेंट ट्रेवल करती है उसे आप बोलते हैं linear velocity. Delta T time में बॉडी कितना लीनियर डिस्प्लेसमेंट चलती है उससे हम बोला करते हैं लीनियर वेलोसिटी। और डेल्टा टी टाइम में कोई भी कितना एरिया चलता है बच्चों उससे हम बोला करते हैं एरियल वेलोसिटी। उससे हम क्या बोला करते हैं बच्चों, एरियल वेलोसिटी। सो इस केस में क्या होगा, ये जो एरियल वेलोसिटी होगी वो क्या रहेगी बच्चों, कांस्टेंट रहेगी। Law of conservation of angular momentum जो था बच्चों उससे हमने क्या देखा कि यहां पर जो एरियल वेलोसिटी है that is also constant quantity, वो भी एक नियत राशि है। मैं आपको फिर समझाता हूं एक्चुअली क्या हुआ। यहां पर भैया हम कोई प्लैनेट, ये सन है, कोई प्लेनेट इसके अराउंड घूम रहा है, ये सन है, कोई प्लेनेट कहां पर था, पी वन पर था, बाद में कहां पर आ गया, पी टू पर। पहले उसकी डिस्टेंस कितनी थी, आर वेक्टर, और बाद में वो यहां से चल के यहां पर आ गया और सपोज कीजिए कि उसकी पोजीशन हो गई R plus delta R vector. तो ये वाला जो वेक्टर आएगा बच्चों वो डेल्टा आर आएगा। तो इस तरीके से इस ट्रायंगल का एरिया कितना होगा, इस ट्रायंगल का एरिया होगा हाफ परपेंडिकुलर इनटू बेस। भाई ट्रायंगल का एरिया होगा बच्चों हाफ परपेंडिकुलर इनटू बेस। ये लीजिए, अब यहां से यहां तक की डिस्टेंस चलने में आ, कितना समय लगेगा बच्चों, मान लीजिए अगर उसकी वेलोसिटी v है, यदि उसकी वेलोसिटी v है तो जो डिस्टेंस आएगी वो क्या होगी बच्चों, डिस्टेंस होगी वेलोसिटी इनटू टाइम, डिस्टेंस होगी बच्चों वेलोसिटी इनटू टाइम हो जाएगी। और डेल्टा आर बराबर आपने लिखा v इंटू डेल्टा टी, फिर ये वन बाय टू आर और v डेल्टा टी से आपने डिवाइड कर दिया, डेल्टा टी से बच्चों आपने डिवाइड कर दिया तो ये आ गया one by two R vector cross V vector आ गया। अब मैंने क्या करा बच्चों, नेक्स्ट स्टेप में इसे m से डिवाइड किया और m ही से मल्टीप्लाई कर दिया, m से डिवाइड किया, m से मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये मास इनटू वेलोसिटी क्या होता है, लीनियर मोमेंटम होता है, रेखिक संवेग होता है। तो ये हो जाएगा बच्चों one by two M R vector cross P vector. और, अ, जो लीनियर मोमेंटम होता है बच्चों उसी के मोमेंट को हम बोला करते हैं एंगुलर मोमेंटम। लीनियर मोमेंटम के मोमेंट को हम बोला करते हैं बच्चों एंगुलर मोमेंटम। तो R vector cross P vector और R vector cross P vector को आप बोला करते हैं एल वेक्टर।
लीनियर मोमेंटम के मोमेंट को आप बोलते हैं एंगुलर मोमेंटम। तो ये क्या हो गया बच्चों, एल वेक्टर। तो इस तरीके से आप देखिए, अब ये कांस्टेंट है, आप देख चुके हैं कि मोमेंटम कंजर्व्ड है, एंगुलर मोमेंटम कंजर्व्ड है, ये कंजर्व्ड है, ये भी कांस्टेंट है, तो दोनों का रेशियो भी बच्चों एक कांस्टेंट क्वांटिटी रहेगा। तो I can say areal velocity would remain a constant quantity. और अगर एरियल वेलोसिटी कांस्टेंट है, इसका मतलब क्या कि जो प्लैनेट है बच्चों वो सन के अराउंड इक्वल टाइम में इक्वल एरिया ट्रेवल करेगा। It will travel equal area in equal time interval. जैसे ये आप जो लाए हैं बच्चों ये नियम, ये नियम आप लोग law of conservation of angular momentum जो था उसी से लाए हैं। तो इसका मतलब क्या होगा बच्चों, जैसे ये सपोज कीजिए ये सन है, ये सन है बच्चों, और इसके अराउंड कोई प्लेनेट घूम रहा है। अब मान लीजिए ए से बी तक आने में उसको टाइम लगा डेल्टा टी। प्लेनेट को ए से बी तक आने में जो टाइम लगा बच्चों वो कितना लगा, डेल्टा टी लगा। भाई प्लेनेट ए से बी तक आया, उसको टाइम लगा डेल्टा टी, और उतने ही टाइम में कोई प्लेनेट बच्चों सी से डी तक आया, उतने ही टाइम में प्लेनेट बच्चों सी से डी तक आ गया। और अगर उसे ए से बी तक जाने में जितना टाइम लगा उतना ही टाइम सी से डी तक आने में लगे बच्चों, तो ये दोनों एरिया भी इक्वल होंगे, ये दोनों एरिया भी क्या होंगे बच्चों, इक्वल होंगे, ये दोनों एरिया इक्वल होंगे। क्यों? क्योंकि अगर दोनों के टाइम सेम तो दोनों के एरिया सेम, और दोनों के टाइम सेम तो दोनों के एरिया भी सेम होंगे, और अगर दोनों के एरिया सेम है बच्चों तो दोनों के टाइम भी सेम होंगे। ए से बी तक आने में जितना टाइम लग रहा है उतना ही टाइम अगर उसको सी से डी तक आने में लग रहा है तो दोनों के एरिया सेम होंगे, क्योंकि areal velocity that you say is a constant quantity. भाई जिस तरीके से डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम को आप बोला करते हो लीनियर वेलोसिटी, उसी तरीके से एंगुलर, अ, एरिया अपॉन टाइम को हम बोला करते हैं बच्चों एरियल वेलोसिटी। तो एरियल वेलोसिटी क्या होगी, एरियल वेलोसिटी इस केस में क्या रहती है बच्चों, कांस्टेंट रहती है। अ, उसको अगर यहां से यहां तक आने में टाइम सेम लगा, जित-, जितना टाइम यहां से यहां तक का लगा उतना टाइम यहां का लगा, तो दोनों एरिया इक्वल, और अगर दोनों एरिया इक्वल तो दोनों के टाइम इक्वल, अगर दोनों के टाइम इक्वल तो दोनों के एरिया इक्वल, और अगर दोनों के एरिया इक्वल बच्चों तो दोनों के टाइम भी इक्वल होंगे। एरियल वेलोसिटी कौन सा नहीं, not linear velocity. Linear velocity change हो रही है, आपने देखा यहां डिस्टेंस मिनिमम थी, वेलोसिटी मैक्सिमम थी, यहां डिस्टेंस मैक्सिमम है, वेलोसिटी मिनिमम है। Linear velocity is changing, linear velocity is changing, but areal velocity is constant. तो ये कुछ बात देखी बच्चों हमने। हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं और इसका जो तीसरा पा-, आ, जो लॉ है बच्चों केपलर के motion का, वो हम तीसरा लॉ जो है बच्चों वो हम देखते हैं। वो ये कहता है कि जब भी कभी कोई प्लैनेट सन के अराउंड घूम रहा है तो उसके टाइम पीरियड का स्क्वायर, टाइम पीरियड क्या होता है, एक पूरा ऑर्बिट घूमने में जितना टाइम लगता है, एक पूरा ऑर्बिट घूमने में जितना टाइम लगता है बच्चों, उसके टाइम पीरियड का स्क्वायर और डिस्टेंस के क्यूब के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। Square of time period is directly proportional to cube of the distance.
बात खोपड़ी में जा रही होगी मेरे ख्याल से कि भैया टाइम पीरियड का जो स्क्वायर है, आवर्तकाल का वर्ग, एक पूरा ऑर्बिट चलने में जितना टाइम लगेगा, एक पूरा ऑर्बिट चलने में जितना टाइम लगेगा बच्चों, वो टाइम पीरियड उसका स्क्वायर जो होगा वो आर क्यूब के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा। आर क्या बच्चों यहाँ पर डिस्टेंस है, आर यहाँ पर डिस्टेंस है। और आप एक बात जानते हैं कि जो डिस्टेंस है वो लगातार चेंज हो रही है। भाई सन ऐसा तो है नहीं कि सर्कल में वो प्लेनेट जो है वो सर्कल में घूम रहा है, नहीं, वो तो एलिप्स में घूम रहा है। डिस्टेंस लगातार चेंज हो रही है। तो हम यहाँ पर जो डिस्टेंस लेंगे बच्चों वो कौन सी लेंगे, हम यहाँ पर एक्चुअली जो डिस्टेंस लिया करते हैं बच्चों वो लिया करते हैं semi major axis, semi major axis. भाई हर किसी का अलग अलग एलिप्स बनेगा, किसी का एलिप्स ऐसा बनेगा तो किसी का एलिप्स ऐसा बनेगा, नेचुरली सबकी सेमी मेजर एक्सिस अलग अलग होगी। भाई सारे के सारे प्लेनेट सन के अराउंड इक्वल टाइम में थोड़ी ना घूमते हैं। जैसे अर्थ सन के अराउंड घूमता है एक साल में, या जितने टाइम में घूमता है उसको एक साल, एक वर्ष, वन ईयर नाम दिया गया, 365 डेज, 365.25 समवॉट। तो बच्चों मैं यहां पर जो आपसे कह रहा हूं, केपलर का जो तीसरा लॉ है बच्चों वो ये बोलता है कि टाइम पीरियड का स्क्वायर जो उसकी सन से जो डिस्टेंस होगी उसके क्यूब के प्रोपोर्शनल होगा। और ये आप पहले ही प्रूव कर चुके हो, आपने motion of satellite पर देखा था बच्चों, जो टाइम पीरियड आता है वो आता है 2 pi under the root of R plus H का होल क्यूब अपॉन जी एम। याद हो आपको, आर क्या थी, अर्थ की रेडियस थी और एच उसकी हाइट थी। मतलब कुल मिलाकर अगर देखा जाए ये आर अर्थ की रेडियस है और एच यहां से हाइट है। तो बच्चों ये जो डिस्टेंस आएगी ये डिस्टेंस कितनी आएगी, आर प्लस एच। भाई ये यहाँ पर अगर ऑर्बिट की रेडियस देखी जाए तो ऑर्बिट की रेडियस आ जाएगी बच्चों कितनी, कैपिटल आर प्लस एच आ जाएगी। तो आप देखिए यहाँ पर जो टाइम पीरियड आ रहा है बच्चों वो कितना आ रहा है, 2 pi under the root of R cube upon G M. तो इस तरीके से टाइम पीरियड क्या आ रहा है बच्चों, आर की पावर थ्री बाय टू के प्रोपोर्शनल आ रहा है, आर की पावर थ्री बाय टू के प्रोपोर्शनल आ रहा है। मतलब ये हो गया बच्चों की जो टाइम पीरियड का स्क्वायर है, टाइम पीरियड का जो स्क्वायर है बच्चों वो आर क्यूब के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। टाइम पीरियड आप देखो ना, ये आर क्यूब है और वो रूट में है, मतलब टाइम पीरियड आर की पावर थ्री बाय टू के प्रोपोर्शनल, और वो अगर आर की पावर थ्री बाय टू के प्रोपोर्शनल है बच्चों, मतलब टाइम पीरियड का स्क्वायर आर क्यूब के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, लाजमी है। वही आपने देखा बच्चों। तो ये जो केपलर का जो थर्ड लॉ है, जो, जो बोलता है कि जब प्लेनेट सन के अराउंड घूम रहे हैं तो उनके टाइम पीरियड का स्क्वायर उनकी डिस्टेंस के क्यूब के प्रोपोर्शनल होता है। तो ये कहां से आया बच्चों, that could be derive from Newton's law of gravitation. Newton के गुरुत्वाकर्षण के नियम का उपयोग करके आपने ये लॉ लाए थे, ये लाए थे। इनफैक्ट मैंने आपको एक क्वेश्चन भी करवाया था, आपको ध्यान हो कि अगर force of gravitation R square के इनवर्सली प्रोपोर्शनल ना होते हुए आर की पावर एन के इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो तो बताओ टाइम पीरियड किसके प्रोपोर्शनल होगा। याद आया?
लग रहा है भैया यहाँ पर वही बात। सो ये न्यूटन लॉ ऑफ gravitation से आया और इस तरीके से हुआ। भाई उसमें देखा था ना आपने कि अगर आर की पावर एन के प्रोपोर्शनल हो जाए तो फिर जो टाइम पीरियड आता है वो भी फिर ऐसा नहीं आता, वो कुछ और आता है। आर की power n minus one by two मेरे ख्याल से आता, मुझे एग्जैक्ट ध्यान नहीं है, वो आपको ध्यान होगा। एनीवेज, सो बच्चों ये जो है टी स्क्वायर आर क्यूब के प्रोपोर्शनल होता है और डिस्टेंस लगातार चेंज होती है, तो हम कौन सी डिस्टेंस लेते हैं, हम लेते हैं सेमी मेजर एक्सिस। मतलब कुल मिलाकर अगर मैं यूं कहूं बच्चों कि अगर दो प्लैनेट्स या जो दो प्लैनेट्स है, सपोज कीजिए एक का टाइम पीरियड है टी वन और एक का टाइम पीरियड है टी टू। सपोज कीजिए एक प्लैनेट का टाइम पीरियड है टी वन, एक का टाइम पीरियड है टी टू, तो T one square upon T two square जो होगा बच्चों that would be R one cube upon R two cube. क्या आ जाएगा बच्चों, T one square upon T two square बराबर क्या हो जाएगा भाई। सपोज कीजिए कि पहले वाले प्लैनेट की सन से डिस्टेंस है आर वन और दूसरे वाले प्लैनेट की सन से डिस्टेंस है आर टू। पहले वाले प्लैनेट का सन के अराउंड टाइम पीरियड है टी वन, दूसरे वाले प्लैनेट का सन के अराउंड टाइम पीरियड है टी टू। तो ये आपके पास में आ गया। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन करते हैं, चलिए बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन मैं आपको देता हूं। If the distance of a planet from sun is increased by one percent, question ध्यान से सुनिएगा बच्चों, if the distance of a planet is increased by 1%, then what is the percentage change in its time period around Earth, around sun? Planet की सन से डिस्टेंस को आपने एक परसेंट बढ़ा दिया, उसके टाइम पीरियड में कितना परसेंटेज चेंज आएगा बताइए क्या होगा बच्चों। देखिए टाइम पीरियड जो होता है वो आर की पावर थ्री बाय टू के प्रोपोर्शनल होता है, आर की पावर थ्री बाय टू के प्रोपोर्शनल होता है। और मैंने आपको बताया बच्चों कि जब जब चार पांच परसेंट तक का चेंज दे रखा हो तो आपको कुछ नहीं करना, आपको चार पांच परसेंट तक का चेंज दे रखा है, आप डायरेक्ट जो पावर है उसका चेंज में मल्टीप्लाई कर दो। बताया था मैंने आपको भाई, हम जानते हैं कि जो टाइम पीरियड होता है वो आर की पावर थ्री बाय टू के प्रोपोर्शनल है। अगर मुझे पाँच परसेंट तक का चेंज दे रखा है ना भैया, तो मैं क्या करता हूं, पावर का सीधा सीधा परसेंटेज चेंज में मल्टीप्लाई कर देता हूं। अभी पर पावर कितनी है थ्री बाय टू, चेंज कितना है वन परसेंट, तो मैं three by two into one percent कर दूंगा, कुल मिलाकर वन पॉइंट फाइव परसेंट इंक्रीज हो जाएगा। इंक्रीज क्यों होगा? नेचुरल सी बात है ना यार, जी तुमने ये बढ़ा दिया तो ये भी बढ़ना ही है भाई, दोनों डायरेक्ट आमने सामने हैं, तो अगर इसको बढ़ाया तो ये बढ़ना ही है, तो वन पॉइंट फाइव परसेंट से वो इंक्रीज हो जाएगा। या फिर दूसरे तरीके से आप ऐसा भी कर सकते हो कि पहले टी था, बाद में टी डैश हो गया, पहले डिस्टेंस आर थी और बाद में डिस्टेंस आर डैश हो गई। भाई पहले डिस्टेंस आर थी, बाद में आर डैश हो गई, पहले टाइम पीरियड टी था, बाद में टाइम पीरियड टी डैश हो गया। अब परसेंटेज पे क्वेश्चन करने को आता है बच्चों, तो मैंने आपको बताया कि जिसमें परसेंटेज चेंज गिवन है उसको सौ मान लो और जिसमें पूछा है उसको भी सौ मान लो। तो जैसे आप टी को सौ मान लो, ये नहीं पता, पहले वाले डिस्टेंस को सौ मान लिया और बाद वाले डिस्टेंस को एक सौ एक। अरे सिंपल सी बात है यार भैया, सिंपल सी बात है। क्या बात यह है भैया कि जब हम परसेंटेज में काम कर रहे हैं, शुरुआत वाली वैल्यू को मैंने 100 मान लिया, शुरुआत वाली डिस्टेंस कितनी 100, बाद में 1% बढ़ा दी तो वन, वन हंड्रेड वन हो गई। और टाइम पीरियड में चेंज पूछा है, पहले 100 बाद में टी डैश। अब बच्चों यदि मैं 100 अपॉन टी डैश की वैल्यू निकालूं तो इसकी वैल्यू निकालूँगा बच्चों तो ये आएगा 100 रूट हंड्रेड, भाई 100 की पावर थ्री बाय टू मतलब 100 रूट हंड्रेड, और ये आ जाएगा बच्चों 101 रूट एक सौ एक। और इसको सॉल्व करके देखिए बच्चों टी डैश की वैल्यू आएगी 101.5, नॉट एग्जैक्टली, अप्रोक्सीमेटली, लगभग लगभग 101। भाई क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे, इस 100 से ये 100 कैंसिल कर दोगे, कर दोगे और फिर क्रॉस मल्टीप्लाई करो आपको ये मिलेगा। तो चेंज कितने का आया? चेंज आ जाएगा बच्चों 101.5 माइनस 100 यानी कि 1.5%। चेंज कितना आ गया बच्चों? 1.5%। तो इस तरीके से हमारा काम हो जाएगा। एक तो हमने, अम, बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन था बच्चों, ऐसा तो देखिए सीधा सीधा 5% तक का चेंज दे रखा है, खटाखट पावर को आगे लाओ, मल्टीप्लाई करो, चैप्टर गोल खत्म खेल। एक क्वेश्चन और आसान सा कर लेते हैं हम लोग बच्चों। हमें दे रखा है कि किसी प्लैनेट की, किसी प्लैनेट की सन से डिस्टेंस अर्थ और सन के बीच की डिस्टेंस के 64 टाइम्स है। किसी प्लैनेट की सन से डिस्टेंस अर्थ और सन के बीच की डिस्टेंस की कितनी है? 64 times. Determine its time period around sun. Sun के अराउंड बच्चों उसका टाइम पीरियड बताना है। थोड़ी देर के लिए वीडियो को पॉज कर दीजिए और क्वेश्चन को कीजिए। Distance between a planet and sun is 64 times of the distance between earth and sun. Calculate its time period around sun. देखिए भाई, अगर मैं ये मान लूँ कि अर्थ की सन से, अगर अर्थ की सन से डिस्टेंस है आर, अगर अर्थ की सन से डिस्टेंस मैं मान लूँ आर, तो उस प्लैनेट की, उस प्लैनेट की बच्चों जो सन से डिस्टेंस आएगी वो आएगी 64 आर. अर्थ की सन से डिस्टेंस है आर, तो प्लैनेट की सन से डिस्टेंस कितनी आएगी बच्चों? 64 आर. अब पहले वाला टाइम पीरियड टी वन था, दूसरा वाला टाइम पीरियड टी टू था, और क्या हो जाएगा बच्चों? This would be R one upon R two की पावर थ्री बाय टू। भाई पहले वाले प्लैनेट का टाइम पीरियड टी वन था, दूसरे का टी टू, पहले वाले की डिस्टेंस आर वन, दूसरे वाले की are to और पावर थ्री बाय टू। अगर आप स्क्वायर कर देंगे तो इधर क्यूब करेंगे, इधर स्क्वायर करेंगे तो इधर क्यूब करेंगे। अब देखिए, अब, अब अगर मैं अर्थ के लिए बात करूँ तो अर्थ का सन के अराउंड जो टाइम पीरियड होता है बच्चों वो 1 ईयर होता है। पहला वाला प्लेनेट मैं अगर अर्थ मान लेता हूँ तो उसका सन के अराउंड टाइम पीरियड है 1 ईयर, दूसरे प्लेनेट का पूछा है, अर्थ और सन के बीच की डिस्टेंस है आर और उस प्लेनेट और सन के बीच की डिस्टेंस है बच्चों 64 आर. अर्थ और प्लेनेट के बीच की डिस्टेंस है आर, तो, अ, अर्थ और सन के बीच की डिस्टेंस कितनी? आर, तो यहाँ पर 64 आर हो गई। अभी आर से आर क्या हो गया बच्चों? कैंसल, कैंसल हो गया वन बाय टी टू। और ये जो आपके पास में लिखा हुआ है बच्चों, इस 64 को अगर मैं 8 का स्क्वायर लिख दूँ, I don't think anybody does have any kind of objection, by 64 could be written as 8 square and this is 3 by 2.
टू से टू क्या हो गया बच्चों, कैंसिल। टू से टू कैंसिल हो गया तो वन बाय एट का क्यूब, और वन बाय एट का क्यूब मेरे ख्याल से होता है बच्चों फाइव हंड्रेड ट्वेल्व, चेक कर लीजिएगा। तो इस तरीके से बच्चों टी टू की वैल्यू आ जाएगी कितनी, फाइव हंड्रेड ट्वेल्व ईयर्स, पाँच सौ बारह वर्ष। बड़ा आ, छोटा सा टाइम पीरियड है उसका सन के अराउंड घूमने का। तो बच्चों ये जो केपलर लॉज हैं, मैं एक बार इनको रिकॉल कर दूं आपको कि जितने भी प्लैनेट्स हैं सन के अराउंड एलिप्टिकल पाथ में चक्कर लगाते हैं और सन उस एलिप्स के किसी एक फोकस पर होता है। जब भी वो motion करेंगे तो उनका एंगुलर मोमेंटम कंजर्व रहेगा, उनकी एरियल वेलोसिटी कांस्टेंट रहेगी, मतलब वो इक्वल टाइम में इक्वल एरिया चलेंगे। अगर टाइम इक्वल तो एरिया इक्वल, एरिया इक्वल तो टाइम इक्वल। और तीसरी बात, टाइम पीरियड का स्क्वायर डिस्टेंस के क्यूब के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। और ये जो तीनों लॉज है बच्चों, एस तो केपलर ने जब दिए थे बच्चों तो उसने एलिप्टिकल पाथ के लिए दिए थे, उसने एलिप्टिकल पाथ के लिए दिए थे, पर आप चाहें तो इनको एलिप्टिकल पाथ की जगह सर्कुलर पाथ के लिए भी लगा सकते हैं। फर्ज कीजिए कि अगर प्लैनेट एलिप्टिकल पाथ में चक्कर ना लगाते हुए सर्कल में घूम रहा होता तब भी ये तीनों लॉज बच्चों बाकायदा लगेंगे, बिल्कुल लगेंगे। बस अंतर सिर्फ इतना सा होगा कि पिछली बार सन फोकस पर होता था, अब अगर मान लीजिए प्लैनेट अगर सर्कल में घूमने लग जाए, एलिप्स में घूमने के बजाय सर्कल में घूमने लग जाए, तो सन जो होगा बच्चों वो उसके सेंटर पे आ जाएगा। सन कहाँ आ जाएगा? उसके सेंटर पे आ जाएगा। तो इस तरीके से क्या होगा बच्चों, अगर प्लैनेट एलिप्टिकल पाथ में ना घूम रहा हो, सर्कुलर पाथ में घूम रहा हो, तो भी आपको ये याद रखना है कि केपलर के लॉज एप्लीकेबल होते हैं।